मुलायम सिंह यादव जी का गढ़ है, इसलिए विकास होता है। यहाँ जो पुरानी आदत है वो भी बरकरार है, बीजेपी से लड़ने का मूड नहीं। प्रियंका गांधी जी के बारे में एक बात हमेशा कहता हूं कि वो कांग्रेस की सबसे ज्यादा भीड़ जुटाऊ नेता है।
वो भीड़ जुटाऊ नेता नहीं है, जनता की नेता है। हमें योगी नहीं चाहिए, योग मुख्यमंत्री चाहिए।
कहा था यमुना को साफ करेंगे, दिल्ली की बात कर रहा हूं। और जब साफ सफाई की बात होती है तो एमसीडी के हाथों में, आपके हाथों में क्या है? तो तब होगी जब नौकरी होगी। बेरोजगारी चरम पर है, आप कहाँ लिस्टों की बात कर रहे हैं? आपके लिए कहा जाता है कि प्रदेश स्तर पर जब आपकी सरकार आती है तो गुंडागर्दी चरम पर हो जाती है, इसको कैसे काउंटर करेंगे? राम मंदिर, बड़ी बड़ी बातें, गुंडागर्दी हटा देंगे, ये सब हटा देंगे, आप बिल्कुल यंग कैसे खेलेंगे? हिंदू जो है वो दरअसल केंद्र बिंदु है, सबको हिंदू वोट चाहिए। हाँ, लखीमपुर खीरी में कुछ भी हुआ आप पहुंचे, ठीक है, सबसे पहले दौड़ भाग के सपा को पीछे कर दिया, आप सबसे पहले पहुंच गए, हाथरस पहुंचे, आगरा पहुंचे, हर जगह पहुंच रहे, कासगंज भी पहुंचने वाले होंगे। कल तो सुनो, बीजेपी नेताओं को सपने भी बड़े डरावने आते हैं लखीमपुर खीरी के नाम पर, कह रहे हैं कि सब कुछ तो रॉबर्ट वाड्रा को दे देते हैं आप।
नहीं, ये तो अगर है तो सजा देती ईडी उनकी, सीबीआई उनकी है, जांच हुआ है फिर भी कुछ नहीं।
नमस्कार, News World India के खास कार्यक्रम माहौल गर्म है में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ कावेंद्र चौहान हूं। आज हम लोग मौजूद हैं मैनपुरी में। ये मैनपुरी की सदर विधानसभा क्षेत्र है। यहां पर मैनपुरी सदर विधानसभा क्षेत्र की जो जनता है, एक बार उनके लिए जोरदार तालियां हो जाए। आप अपने लिए एक बार तालियों के साथ स्वागत करिएगा। इसके साथ ही आपको बता दूं कि मैनपुरी की जब बात करते हैं तो दरअसल ये सोचने विचारने की बात हो जाती है कि मैनपुरी ने मुलायम सिंह यादव जी की तकदीर को बदला या मुलायम सिंह यादव जी ने मैनपुरी की तकदीर को बदला, ये एक बड़ा सवाल है। यहाँ पर लहसुन का जो व्यापार है वो सबसे अहम है, माना जाता है। लहसुन की मंडी भी है, 500-600 करोड़ का सालाना व्यापार जो है हो जाता है। इसके साथ ही मैनपुरी में क्या कुछ बदला या क्या कुछ नहीं बदला, क्योंकि समाजवादी पार्टी का गढ़ है, मुलायम सिंह यादव जी यहाँ से सांसद भी है। एक तस्वीर 2019 में जो 24 सालों के बाद देखी गई थी, वो ऐतिहासिक तस्वीर ये थी कि मुलायम सिंह यादव जी और मायावती जी एक मंच पर आए और उन्होंने चुनावी कार्यक्रम किया, एक साथ चुनाव भी लड़ा और मुलायम सिंह यादव जी यहां से सांसद बने। लेकिन समाजवादी पार्टी की जो यहां पर हनक है वो अभी भी बरकरार है और अभी भी नजर आती है। समाजवादी पार्टी से यहां पर सदर विधानसभा क्षेत्र में जो विधायक हैं उनका नाम राजकुमार यादव जी है। अब हम कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे, उससे पहले आपको बता दें कि यहां पर सम्मानित जनता के साथ साथ हमारे साथ सम्मानित नेतागण भी मौजूद है। एक बार इनके लिए भी जोरदार तालियां हो जाए। तो आज समस्याओं पर बात होगी और समस्याओं के साथ साथ जो समाधान की अभी जरूरत थी उन पर भी चर्चा करेंगे, उन पर भी बातचीत करेंगे। इससे पहले मैं कार्यक्रम की शुरुआत करूं, आपका मेहमानों से तारुफ करा देता हूं। हमारे साथ बीजेपी से प्रदेश में सत्ता की चाबी लेकर विराजमान आप हैं, नाम है संजय चौहान साहब, प्रदेश कार्य समिति के आप सदस्य हैं। इसके साथ ही समाजवादी पार्टी से हमारे साथ है रावल सिंह साहब हैं, जिलाध्यक्ष हैं लोहिया वाहिनी के। आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। इसके साथ ही बसपा से हमारे साथ हैं राजेश जाटव जी, विधानसभा अध्यक्ष सदर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
इसके साथ ही हमारे साथ आम आदमी पार्टी से मौजूद हैं रामबाबू सिंघानिया जी, जिलाध्यक्ष आप आम आदमी पार्टी से। आपका कार्यक्रम में शामिल होने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद है। कांग्रेस से हमारे साथ हैं गोपाल कुलश्रेष्ठा जी, ये पूर्व जिलाध्यक्ष, आपका कार्यक्रम में शामिल होने के लिए बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले सवाल होगा, जो स्थान में हम बैठे हैं और खड़े भी हैं, वहां पर जो सत्ता में विराजमान है उनसे आप एक चीज हमको ऐसी बताइएगा कि आपको लगता हो कि बड़ा फक्र महसूस होता हो कि यार ये चीज हम लोग कराते हैं या हमने करी इस बार अपने पूरे कार्यकाल में, जिसको लेकर हम फक्र महसूस करें और ऐसा काम हमने किया जिससे जनता बहुत खुश है।
सत्ता में आप हैं।
नहीं नहीं, यहाँ पर स्थान की बात कर रहा हूँ।
अच्छा अच्छा।
हाँ,
यहाँ पर हमने जो है जो दूर दूर लोग जाते थे सैनिक विद्यालय, जो बच्चे हम लोगों के दूर दूर जाते सैनिक विद्यालय यहाँ दिया गया हम लोगों को, यहाँ आईटीआई दिया गया। यहाँ पर जब समाजवादी सरकार थी कई एक परीक्षाएं यहाँ हुई जो है प्रदेश लेवल की, और यहाँ सड़कों का जाल बिछा है मैनपुरी में, जो आज पाँच साल में सारे के सारे सिस्टम जो है टूट चुके हैं, विकास वहीं का वहाँ रुक गया है। और पूरे देश का नौजवान, छात्र, महिलाएं और व्यापारी, हर आदमी ये देख रहा है कि 2022 कब आए, हम साइकिल की बटन दबा के समाजवादी सरकार को ले।
एक बात बताइएगा, प्रदेश में इनकी सरकार है लेकिन यहाँ पर विधायक जो है, सिटिंग एमएलए जो है वो आपके हैं, तो ऐसे में समस्या क्या सामंजस्य बिठाने में आती है या विकास की गति नहीं मिल पाती? आपको लगता है कि प्रदेश में भी अगर आपके नेता होते, सेंटर में लखनऊ में बैठे होते, तो आपको ज्यादा गति मिलती विकास कार्य कराने में?
विकास कार्य कहाँ से हुआ? कोविड नाइन की वजह से आपने जो निधि थी तो वो तो पूरी ले ली, और विधायक तो केवल अब विधायक हैं, उन, उनके पास निधि तो है नहीं।
मतलब देखने दिखने के विधायक हैं, काम नहीं करा पाते।
नहीं नहीं, जब निधि नहीं है, कोविड में पूरी निधि ले ली गई, तो काम कहाँ से कराएंगे आप?
ठीक है, चलिए, निधि ले ली गई और काम कहां से कराएंगे, तो विधायक जी थोड़े मजबूर नजर आते हैं। ऐसे में आपसे सवाल ये बनता है कि प्रदेश में आप बैठे हुए हैं, आप सत्ता की चाबी लेकर पूरे प्रदेश पर राज कर रहे हैं, ऐसे में इतने परेशान अगर दूसरी पार्टी के विधायक नजर आएंगे तो कैसे चलेगा?
सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगा रावल जी को, uttar pradesh में पिछले साढ़े चार साल से योगी जी की सरकार है। निश्चित रूप से जो आपने पहला कहा कि यहाँ पर सड़कों का जाल, तो मैं आपसे ही पूछना चाह रहा हूँ, आप मैनपुरी में घुसे हैं, भारतीय जनता पार्टी ने बिना किसी भेदभाव के जो सड़कों का जाल पूरे न कि केवल मैनपुरी बल्कि पूरे uttar pradesh में बिछाया है, आप सभी को, सभी से, सभी को जानकारी है।
अभी हम आपने दरअसल जिक्र कर दिया सड़कों का, हम फर्रुखाबाद से होते हुए आए तो यहाँ पर सड़कों का जाल है, वहां मक्कड़ जाल है, वहां की स्थिति आपको नहीं दिखती?
मैं, मैं मैनपुरी की बात कर रहा हूँ। पिछले अभी चूंकि
आप अभी मैनपुरी की नहीं, आप प्रदेश चले गए थे।
नहीं नहीं प्रदेश से मेरी बात सुनिए, सबसे मेन चीज़ ये है कि मैनपुरी में आ, समा यहाँ पर सांसद समाजवादी पार्टी का है, हमारे पास हमारे विधायक भोगांव से हैं जो आजकल क्या उसमें कैबिनेट में मंत्री हैं।
हाँ,
मैं कहूँगा कि एक जगह आप बता दीजिए जहाँ पर विकास नहीं हुआ हो। पूरी भोगांव विधानसभा ले लीजिए, मैनपुरी विधानसभा ले लीजिए, पूरे जिला मैनपुरी को आप बता दें कि यहाँ पर सड़क नहीं बनी हुई है। दूसरी बात, कोविड नाइन्टीन की जो बात की, योगी सरकार ने जिस तरह पूरे इस पूरे प्रदेश में, और मैं मैनपुरी में भी मुझे हिचक नहीं होगी कि मैनपुरी में जितना कार्य कर सकते थे, यहाँ पर गैस प्लांट लग गया है मैनपुरी जिला अस्पताल में भी।
लेकिन लोग तो ये कहते हैं, कानाफूसी दरअसल नोएडा, दिल्ली और लखनऊ तक ये है कि मुलायम सिंह यादव जी का गढ़ है, इसलिए विकास होता है, यहाँ पर दिखता है।
मैं एक बात मैं एक बात पूछना चाह रहा हूँ, मुलायम सिंह जी का गढ़ है, मुलायम सिंह जी यहाँ से सांसद हैं, ये आप कह रहे हैं। कोविड नाइन्टीन पिछले दो साल से, मैं ये पूछना चाहूँगा, हालांकि चूंकि वो बुजुर्ग हो चुके हैं, लेकिन उनका प्रतिनिधि अगर यहाँ पर कोविड नाइन्टीन के लिए यहाँ के विधायक जो स्थानीय विधायक हैं और जो यहाँ पर अन्य विधानसभाओं के विधायक हैं, वो एक बात बता दें, एक बार वो खड़े हुए हों, जो कोविड की जो बीमारी है उसमें जनता के लिए खड़े हुए हों। और उनका प्रतिनिधि मैं बताऊं, मैंने पोस्ट भी डाली थी, उन पूर्व सांसद प्रतिनिधि नहीं, अगर आपकी जानकारी दुरुस्त है तो निश्चित रूप से, लेकिन उनसे पूछिएगा पूर्व सांसद जी से, क्या वो कोविड नाइन्टीन में जनता की उन्होंने, उनका सांसद है, तीन तीन विधानसभा में उनके विधायक हैं, क्या केवल भारतीय जनता पार्टी के अलावा कोई आया जनता के बीच?
ठीक है, हाँ। पूर्व सांसद ही उनके प्रतिनिधि हैं, मेरे जानकारी अगर मेरी दुरुस्त है तो। हाँ ठीक है। मैनपुरी दरअसल इसलिए और दिलचस्प है क्योंकि प्रदेश में जो जो ताकत है वो बीजेपी के हाथों में है, लेकिन जो मैनपुरी इलाका रखता है यहाँ पर समाजवादी पार्टी जो है वो पावर सेंटर सी नजर आती है। कांग्रेस भी हमारे साथ है, बसपा भी हमारे साथ है। बसपा वालों से तो बस एक ही सवाल बनता है कि बीजेपी के साथ जो रुख है आपको बड़ा नरम सा नजर आता है, तो समझ में नहीं आता कि आपकी लड़ाई है बीजेपी से या फिर नहीं है, या सिर्फ सपा से आप लड़ते आ रहे हैं, जो पुरानी आदत है वो भी बरकरार है, बीजेपी से लड़ने का मूड नहीं है।
हमारी लड़ाई जो है वो सपा और बीजेपी दोनों से है। अभी कोविड नाइन्टीन की जो बात चली थी,
कांग्रेस का जिक्र नहीं किया आपने, आम आदमी पार्टी का भी जिक्र नहीं किया।
ये पहले सुनिए आप। हाँ। अभी जो कोविड नाइन्टीन की बात चली थी तो उसमें ये कहा गया था कोई निकल के नहीं आया। मैं पूछना चाहता हूँ भारतीय जनता पार्टी से कि कोविड नाइन्टीन से पहले हर चीज़ महंगाई, तेल अस्सी रुपये किलो था, अगर ये इसमें जनता परेशान हुई तो वो दो सौ रुपये किलो कर दिया। सिलेंडर साढ़े चार सौ पाँच सौ रुपये का था, वो साढ़े नौ सौ रुपये कर दिया। जो चीज़ महंगाई हर चीज़ डबल हो गई है। तो कोविड नाइन्टीन से भारतीय जनता पार्टी ने लोगों के लिए क्या किया?
आप होते तो क्या कर देते?
सबसे पहले तो महंगाई, जो आम आदमी के लिए महंगाई आम आदमी की कमर तोड़ रही है। महंगाई से आज आदमी सब परेशान है। मैनपुरी नहीं, पूरा uttar pradesh, पूरा देश परेशान महंगाई की वजह से।
चलिए ठीक है, आप बता रहे हैं कि आप सबकी शर्ट जो है वो साफ है, सफेद है, बाकी सबकी काली काली। जनता के पास आएंगे एक एक वर्जन कंप्लीट करने के बाद। आप कांग्रेस में तीन दशक पहले तक आप यहाँ पर काबिज थे, लेकिन इसके बाद तीन दशकों में धीरे धीरे ग्राफ गिरते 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 काफी नीचे चला गया। हालांकि प्रियंका गांधी जी के बारे में एक बात हमेशा कहता हूं कि वो कांग्रेस की सबसे ज्यादा भीड़ जुटाऊ नेता है, कांग्रेस को जोश भी भरने का काम कर रही है पार्टी कार्यकर्ताओं में, लेकिन आपको नहीं लगता कि थोड़ी सी देर हो गई आते आते?
कहीं देर नहीं हुई, मैं आपकी बात का खंडन करता हूँ। वो भीड़ जुटाऊ नेता नहीं है, जनता की नेता है। चाहे वो बसपा हो, सपा हो या भाजपा तो सत्ता में है, उसके योग योगी जो हमें योगी नहीं चाहिए, योग मुख्यमंत्री चाहिए। योगी सरकार में जितनी अराजकता हुई, चाहे वो हाथरस का कांड हो, लखीमपुर का कांड हो, मनीष गुप्ता का हो, आप देखें प्रदेश में कानून व्यवस्था ध्वस्त है। यहाँ के पुलिस वाले ही अपने हाथ में लिए हुए। योगी जी केवल भ्रष्टाचार को बढ़ावा दे रहे हैं, व्यक्तिगत वो कर रहे हैं। प्रदेश की जनता में उनका इंटरेस्ट नहीं, ना प्रदेश में कोई विकास हुआ है। आप अभी फर्रुखाबाद से आई, सड़कें आपने देखी, जो सड़कें जो बनी हुई थी, चाहे वो सपा के टाइम में नहीं हो, और जो भी विकास हुआ है योगी सरकार में uttar pradesh में नहीं हुआ। बेरोजगारी पहले कांग्रेस में, उसके बाद जो सपा ने किया,
किसकी सरकार में विकास हुआ है? ठीक है, सपा में भी विकास दिखता है आपको।
मैनपुरी में दिखा हुआ, और भाजपा में कहीं विकास नहीं हुआ। बेरोजगारी अपनी चरम सीमा पर है। इन्होंने कहा हम रोजगार देंगे,
एक बात अच्छा समझाने की कोशिश कीजिए, जब आप दोनों ही लोगों ने विकास किया, दोनों ही लोगों ने विकास की झड़ी लगाई, इसके बावजूद 2017 में साथ आने के बावजूद आपको जनता ने नकार क्यों दिया?
इसलिए इन्होंने लो हमने मुहावरे दिए कि अब की बार महंगाई की मार, अब की बार भाजपा सरकार, अब की बार महिलाओं पे।
ठीक है, आप सत्ता में आने के आएंगे अगर तो आप क्या करेंगे?
अब जनता देख चुकी है कि, कि इससे तो अच्छे कांग्रेस वाले थे।
नहीं, नहीं, अगर आप सत्ता में आएंगे तो क्या करेंगे?
हमने वचन दिए हैं कि इन जो इन्होंने महंगाई बढ़ाई है, इन्होंने जो भ्रष्टाचार बढ़ाया है, जो अराजकता है, वो खत्म करेंगे। और
ठीक है, ये क्या है, ये लुभावना वादा है कि नहीं है? <laughs>
कांग्रेस जो करती वो किसान
कांग्रेस जो करती है वो हाँ
करती है।
इनका जवाब दे दूं, ये चोर चोर मौसेरे भाई हैं, ठीक है। जहां तक इन्होंने अराजकता की बात कही तो चैन स्नैचिंग से लेके पूरे प्रदेश में या तो गुंडा जेल में है या ऊपर है। गुंडे की कोई न जात होती है, न गुंडा कहीं पर मतलब गुंडागर्दी कर सकता है। निश्चित रूप से पुलिस वालों के लिए जैसे इन्होंने कहा कि आज योगी जी ये कह रहे हैं कि योगी जी, एक बात आइए, योगी जी के पास न तो वाड्रा जैसा दामाद है, न प्रियंका वाड्रा जैसी जो ना उनकी बेटी है। आज योगी जी कर रहे हैं, पूरा देश जानता है, जनता के लिए कर रहे हैं, देश के लिए।
आप वो कह रहे हैं कि आप लुभावने वादे करने में दरअसल बहुत माहिर हैं। ठीक है, आम आदमी पार्टी नई नई पार्टी है, इंट्रोडक्टरी फेज में है, मॉडल दिल्ली का लेकर यहाँ पर आप कदम ताल कर रहे हैं, लेकिन दिल्ली में कहाँ दो करोड़ सवा दो करोड़ की जनता, यहाँ कहाँ पच्चीस छब्बीस सत्ताईस करोड़ की जनता, कैसे काम कर पाएंगे और कैसे इनसे लड़ पाएंगे? कैडर की मजबूती देखिए, इनकी देखिए, इनकी देखिए। आप गांव देहात में चले जाएंगे, आपका पार्टी कार्यालय तक अभी बनना शुरू नहीं हो पाया है, तो कैसे लड़ेंगे चुनाव?
जी आपने कैसे कह दिया पार्टी कार्यालय नहीं है? हमारे यहाँ मैनपुरी जिले का मुख्यालय बना हुआ है, विधानसभा कार्यालय, कैंप कार्यालय बना दिए गए हैं। रही बात जैसे आपने कहा कि इतने मजबूत,
आप क्या बना दिए गए हैं, उनके आप पुराने हो चुके हैं, रंगाई पुताई का काम शुरू हो गया है।
कोई दिक्कत नहीं, जब कोई जब कोई भी संस्थान का निर्माण होता तो स्टार्टिंग होती है और मेरा ये पहला इलेक्शन है। रही बात आपने कही कि यूपी में जो है दो करोड़ जनता है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा वहाँ का जो है बजट 200 करोड़ है और यूपी का बजट जो है 6000 करोड़ है।
ठीक है, 200 करोड़ के बजट के बावजूद दिल्ली में यमुना में जो पॉल्यूशन का जो पूरा स्मॉग दिखता है वो तो आपने भी देखा होगा।
बताइए। लेकिन मैं आपको बता दूं ये जो जिम्मेदारी है,
आपने कहा था यमुना को साफ करेंगे, दिल्ली की बात कर रहा हूं।
नहीं नहीं, मैं आपको बता दूं ये एमसीडी का काम है, दिल्ली सरकार का काम नहीं है।
ठीक है, आपके काम ही नहीं समझ में आते दरअसल। जब सुरक्षा की बात होती है दिल्ली में तो आप कहते हैं ये तो केंद्र के हाथों में है, और जब साफ सफाई की बात होती है तो एमसीडी के हाथों में। आपके हाथों में क्या है? यहाँ पर आएंगे तो फिर क्या करेंगे? आपको तो एक्सपीरियंस ही नहीं है।
देखिए देखिए हम, हमारे हाथों में शिक्षा है, स्वास्थ्य है, रोजगार है। वहाँ आप बता दीजिए कहाँ पे स्वास्थ्य की व्यवस्था चरमराई हुई है। शिक्षा में आप बात कर लीजिए तो सभी प्रदेशों से हम उत्तम है। और रही बात प्रशासन हमारे हाथ में नहीं है तो हम जो है वहाँ पे पुलिस हमारे हाथ में नहीं है, तो इसलिए हम थोड़ा स्वस्थ हैं।
यही तो दरअसल जनता भी आशंकित है कि दिल्ली में आपके हाथ में पुलिस प्रशासन है नहीं, यहाँ पर अगर आप आ जाएंगे तो कैसे संभालेंगे? जनता बहुत बड़ी, यहाँ पर 27 करोड़ के लमसम लोग हैं।
जब हमारे जब हमें पूर्ण पूर्ण तरीके से सुशासन होगा तो हम जो है संभालने में बहुत अच्छे से सक्षम होंगे। और ये जैसे दिल्ली की जनता देख रही है।
आप इंटर्नशिप करने आए हैं इधर पर uttar pradesh में, ठीक है। चलिए, जनता में से अगर कोई कुछ कहना चाहेगा, कोई सवाल रखना चाहेगा तो वो अपना हाथ ऊपर कर सकता है, उनसे हम सवाल लेंगे। इसके साथ ही आपसे बीजेपी से पूछना चाहूंगा, अखिलेश यादव जी ने एक बात कही। अखिलेश यादव जी ने कहा कि हम जब थे तब दरअसल ये सब नहीं होता था, धर्म के नाम पर, इसके नाम पर, ये सब बीजेपी वाले ड्रामा करते हैं, जो राम मंदिर के नाम पर ड्रामा कर रहे हैं, हिंदुत्व के नाम पर ड्रामा कर रहे हैं, ये सब आप ड्रामा कर रहे हैं दरअसल।
पहले ये अखिलेश जी और अन्य लोग कहते थे कि मंदिर नहीं, मंदिर वहीं बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे। वो वादा पूरा कर दिया, मंदिर भी हम बना रहे हैं और तारीख भी बता दी।
ये कोर्ट के निर्णय से।
रही बात, एक सेकंड, एक सेकंड, सबसे मेन चीज़ है ना कि हम जो कह रहे हैं वो कर रहे हैं। आज की डेट में अगर कहीं पर भी नौकरी की बात आती है ना, तो नौकरी के लिए लिस्ट नहीं जाती मुख्यमंत्री के पास, किसी मंत्री की लिस्ट नहीं जाती है, बिल्कुल पारदर्शिता के साथ पूरा कार्य हो रहा है।
पारदर्शिता तो तब होगी जब नौकरी होगी। बेरोजगारी चरम पर है, आप कहाँ लिस्टों की बात कर रहे हैं?
नहीं, नौकरी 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 मिल रही है।
आंकड़े नहीं, आंकड़े नहीं, जमीन पर बात करिए। हाँ,
बात आंकड़े की बात नहीं कर रहा हूँ। अभी शिक्षा के क्षेत्र में जो जो नौकरियां मिली हैं वो आंकड़े नहीं हैं, वो नौकरियां युवाओं को नौकरियां मिल रही हैं। और ऐसा नहीं है कि एक क्षेत्र में जो कहा गया वो हो रहा है। मैंने कहा ना, केवल सबका साथ सब।
ये नौकरियां किनके लिए बढ़ रही हैं? इंसानों के लिए बढ़ रही हैं कि जानवरों के लिए बढ़ रही हैं? क्योंकि नौकरियां को लेकर तो जनता त्राही त्राही मचा रखी है।
मुझे तो कहीं तरह तरह दिख नहीं रही, अगर आपको कहीं तरह तरह दिख रही हो तो आप बता दो। यहाँ पर
बीजेपी का चश्मा उतार लीजिएगा तो दिख जाएगी। हाँ ठीक है,
आप शिक्षा के ऊपर बात करते हैं। अखिलेश यादव जी ने लैपटॉप जो है कुर्सी पे बैठते ही जब बांट दिया था कुछ ही महीने में, आप पूरी पाँच साल निकल गई तो आप लैपटॉप के फार्म भर पा पाए, कल भरे गए <laughs> कल।
मैं अगर इन्होंने शिक्षा की बात कही है ना,
हाँ हाँ हाँ,
और पूरी शिक्षा जो है चौपट इस तरीके से हो गई, सारे विद्यालय बंद पड़े रहे, सारी शराब की दुकानें खुलती रहीं और विद्यालय बंद पड़े रहे।
तो ये हम हम हम
अगर कोविड नाइन का नियम लागू होता तो सबके लिए नाम।
शिक्षा शिक्षा इन्होंने
शराब की लंबी लाइन किलोमीटर के हिसाब से आप कर सकते हो, शराब खरीद सकते हो, लेकिन विद्यालय बंद रख सकते हो। इसी तरीके से आप पूरे प्रदेश में भ्रष्टाचार फैला है।
ठीक है, राम मंदिर के बात इन्होंने करी थी, वो बन गया।
मैं मैं एक बात कहूँगा, एक एक चौहान साहब मैं एक
ये कह रहे हैं कि हमने बनवा दिया, हमने अपना वादा पूरा कर दिया,
नहीं
जवाब
तो उसको लेकर उसको लेकर क्या कहेंगे?
नहीं नहीं, राम राम नहीं, राम मंदिर का तो आपने वादा पूरा किया, दो करोड़ नौकरियां दी, स्मार्ट सिटी आपने बनवाई।
ये तो उसी मुद्दे पर वोट मांग लेंगे।
अरे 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 उसी मुद्दे पर ये वो मुद्दे अब खत्म हो चुके, वो मुद्दे वो मुद्दे अब खत्म हो चुके।
मैं मैं ये पूछना चाह रहा हूँ, शिक्षा की बात कही ना,
जो झूठ में लोग जो फंस गए थे, आपने कहा था हम काला धन लाएंगे तो आपको पंद्रह लाख देंगे, न पंद्रह लाख मिला और काले धन पे गरीबों की हत्या हो गई, मर
ठीक है, आपके लिए कहा जाता है कि प्रदेश स्तर पर जब आपकी सरकार आती है तो गुंडागर्दी चरम पर हो जाती है, इसको कैसे काउंटर करेंगे?
ये आप बताइए मुख्यमंत्री जी पे कितने केस हैं और, और केस और केशव जी पर कितने, और जो ऐसे देखते हैं वो अपनी भी लिस्ट देखें उन पे कितने केस हैं।
अभी जो गुंडागर्दी का जवाब नहीं देंगे ये।
गुंडागर्दी आप देख रहे हैं, जहां किसानों के ऊपर सरेआम गाड़ियां चढ़ा दी जाती हैं, जहां जो बात करने अगर कोई पत्रकार बात करता है तो उसके साथ बदतमीजी होती है। ये चौथा स्तंभ पत्रकार माना जाता है। पूरा किसान आज जो है अपनी मेहनत के बदौलत चार रोटी खाता था, उसकी भी जमीन गिरवी रखने जा रहे हैं आप। आपने देश में क्या किया है? हम नौजवान पूरे भटक रहे हैं रोजगार के लिए, रोजगार के लिए हम तुम्हारे दफ्तरों में चक्कर।
लोहिया वाहिनी के जिलाध्यक्ष बन गए आप, तो आप कहाँ भटक रहे हैं? ठीक है, चलिए आप पर आता हूँ। बातें देख रहे हैं कितनी बड़ी बड़ी मुद्दों की बातें हो रही हैं, कितने बड़े बड़े बातें हो रही हैं। राम मंदिर, बड़ी बड़ी बातें, गुंडागर्दी हटा देंगे, ये सब हटा देंगे। आप बिल्कुल यंग कैसे खेलेंगे?
बड़े भाई ने अभी राम मंदिर का मुद्दा उठाया। राम मंदिर के नाम पे, भगवान श्री राम के नाम पे जितना इन्होंने जमीन खरीद फरोख्त में जितना बड़ा घोटाला करा है, हमारे राज्यसभा सांसद माननीय संजय सिंह जी ने इतना बड़ा जो पर्दाफाश इन लोगों का करा है कि काला बाजारी हुई भगवान नाम के, श्री राम के नाम पर जमीन में जो जिस तरह से
एक प्रमाण दे दें, एक प्रमाण, प्रमाण दे सकते हैं।
उसके बाद भी मत्था टेकने तो चले जाते हैं अरविंद केजरीवाल जी।
नहीं, वो तो भगवान श्री राम की उनके प्रति श्रद्धा है, इसलिए वो
क्या हिंदू जो है वो दरअसल केंद्र बिंदु है, जाना सबको है, सबको हिंदू वोट चाहिए।
जवाब देना चाहूंगा चौहान साहब,
हाँ
मैं मंदिर के मुद्दे पे बात बताना चाहूँ, ये कोई भाजपा ने नहीं बनाया, ये कोर्ट का निर्णय था जिसे सबने स्वीकार किया, हमने भी स्वीकार, सबके राम केवल भाजपा के नहीं है।
पूछते पूछते क्यों
अब जनता की जो आवाज है वो है बेरोजगारी, जनता की है महंगाई, जो इन्होंने वादे किए, जनता की जो समस्या है वो खरे नहीं हुए। रोजगार ये कह रहे हैं रोज नियुक्ति दे रहे हैं, नियुक्तियां हुई नहीं uttar pradesh में, पांच साल पूरे सफाया हो गए, नियुक्ति हुई नहीं, केवल शिक्षा विभाग।
ठीक है, छत्तीसगढ़ राजस्थान में खूब बढ़िया चल रहा है।
छत्तीसगढ़ में हम लोग गन्ने का मूल वो चावल का भी ढाई पच्चीस सौ रुपए दे रहे हैं, जबकि यहाँ किसानों से के साथ भी धोखा किया है। भाजपा ने जो किया है, गंगा मैया के साथ धोखा दिया है, धरती माता के साथ धोखा दिया है, जनता को धोखा दिया है और केवल बेवकूफ बनाकर सत्ता को हत्याया है।
ठीक है, केवल बेवकूफ बनाकर सत्ता को होता है। आप पर सब आरोप लगा रहे हैं कि आप लुभावने वादे बेवकूफ बना देते हैं आप जनता को, इसमें क्या है, ये क्या मास्टरी है इसके?
मैं, मैं मेरी बात सुनिए, मैं मैं एक बात मैं, मैं मेरी बात सुनिए, मैं एक बात कह रहा हूँ।
हाँ
अभी जो इन्होंने कहा था शिक्षा के क्षेत्र की बात, तो शिक्षा क्षेत्र में पहली बार ऐसा हुआ है कि यूपी बोर्ड के स्कूल, जो यूपी बोर्ड के परीक्षा केंद्र हुए हैं ना, जिसमें नकल नाम की कोई चीज़ नहीं रही। बंद स्कूल उन्हीं के हुए हैं जो माफिया थे, जो नकल कराते थे। और उसके अलावा अगर अगर नहीं नहीं अब अब ये चाहते हैं कि कोविड में भी जो है ना, कोविड में उन नौनिहालों बच्चों को भी स्कूल भेजकर, नहीं नहीं इन्होंने कहा स्कूल, शराब की दुकानें कौन खोलने वाला था?
नहीं, इन्होंने ये नहीं कहा कि स्कूल भेजिए, इन्होंने कहा कि शराब की दुकानें खोली।
शराब की दुकानें सपा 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 शासन में स्कूलों में क्या नाम, शराब के गोदाम पकड़े गए।
अखिलेश यादव जी ने खुलवाई थी क्या?
मैं एक बात कह रहा हूँ, बात मेरे नहीं, क्या किसी भी एक आरोप ये लगा दें कि किसी भी स्कूल में शराब की दुकान खुली हो या वैसे किस, नहीं, कहाँ की बात कर रहे हैं आप?
इसलिए आपने खुलवा दी स्कूल में शराब की दुकान?
शराब की दुकानें जो है ना, जो नियम कानून के तहत जो हुआ उसमें दुकानें खुली।
नहीं, मैं इनके सवाल पर आपसे टिप्पणी ले रहा था। ठीक है, यहां से कोई कुछ कहना चाह रहा था बातचीत? हाँ बताइए।
आप सर सवाल करिए, जवाब हम।
हाँ, नाम नाम बताइए। हाँ
सबसे पहले मेरा नाम नवीन यादव है और मैं अब मुद्दे की बात कर रहे हैं, तमाम मुद्दे ऐसे हैं, जो भी टॉपिक होता है हमेशा पिछली सरकार भी आरोप क्यों लगाते हैं?
हाँ, क्या कह रहे हैं नवीन जी आप?
पाँच साल सरकार आपने जनता ने दिए हैं भाई, अगर आप कह रहे हैं पिछली सरकार ने अच्छा नहीं किया, चलो जनता ने उसको वोट नहीं दिया, वोट आपको दिया है, तो आप ये बताएं कि आपने क्या अच्छा किया है। आप जब भी कुछ हो, फलाने ने किया कि नेहरू ने किया कि अखिलेश यादव कर गए, भाई आपने क्या अच्छा किया, कम से आप अपना तो अच्छा बताओ, किस क्षेत्र में अच्छा किया। नौकरी आपने कहा कि हर साल दो करोड़ नौकरी देंगे, सात साल केंद्र को हो गए, आठ साल पाँच वो और चार ये हो, तीन होने जा रही हैं, आठ, दो साल दो करोड़ रोजगार हिसाब से सोलह हो गए। कितने करोड़ केंद्र सरकार ने दिए, योगी जी आए, कितना रोजगार दे दिया। आप मुद्दे किसी बात कर रहे हैं, मैं तो माननीय से कहूंगा आप किसी भी बत, अपने वो बताएं, अपने वो बताएं क्या अच्छा किया।
ठीक है, जनता की आवाज आपने सुनी। जनता तो दरअसल आप नहीं इसको झूठ बोल सकते।
मैंने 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 फिर कहा कि हमने न तो अखिलेश सरकार का कहा कि अखिलेश सरकार ने क्या किया, हम जो कर रहे हैं, हम सुरक्षा के नाम पर, शिक्षा के नाम पर जो दे रहे हैं।
हाँ, कहाँ है, कहाँ है वो कह रहा कहाँ है?
देखिए ऐसा है, अगर समाजवादी पार्टी का चश्मा लगा के कोई देखेगा ना समाजवादी पार्टी का, तो उसे जो है ना विकास दिखेगा ना, ना सुरक्षा दिखेगी ना विकास।
तो जनता, ठीक है, जनता जो दरअसल जनता जो बीजेपी से सवाल करेगी तो आप कहेंगे कि चश्मा समाजवादी है। हाँ, समाजवादी चश्मा बता दिया आपको। हाँ
मैं सर माननीय से ये कहूंगा कि ये बताइए विकास कहाँ किया आप, किसी जिले में किया, कौन से जिले में किया और क्या विकास किया, उसका जवाब मैं दूंगा। माननीय से पूछिए आप।
ठीक है, तो विकास को लेकर आपको घेरने का काम कर रहे हैं। ठीक है, इस पर भी सवाल जवाब करेंगे। ठीक है, हाँ,
विकास किस उसमें कर रहे हैं? हमारे मेडिकल कॉलेज पूरे प्रदेश में नौ नए मेडिकल कॉलेज, हर जिले में मेडिकल कॉलेज अलग प्रस्तावित हो गया है, बनने जा रहा है।
इस जिले में मैनपुरी में मेडिकल कॉलेज है। हाँ,
ये मान चलिए अभी हो सकता है कि विद इन दो तीन महीने में जमीन चिन्हित कर ली गई है।
अच्छा, चुनाव आ गए इसलिए।
नहीं नहीं, इससे पहले एटा में हो चुका है, फर्रुखाबाद में हो चुका है, फिरोजाबाद में, हर जगह जो योगी सरकार का एक मुद्दा है, एक उनकी प्लानिंग है कि हर हर जिले में सरकारी मेडिकल कॉलेज होगा।
ठीक है, हर जिले में होगा, यहाँ नहीं अभी तक फिलहाल। हाँ
नौ मेडिकल कॉलेज खुले, कहीं एडमिशन नहीं हुआ। ये चुनाव के द्वारा खाली प्लॉट में केवल फीता काटे गए हैं।
नहीं नहीं भरी है, पूरा बन चुका है बेटा, बन चुका है।
और दूसरा केवल चुनावी है, जो भी काम कर रहे हैं वो अभी दिखाने के केवल टीआरपी बढ़ाते हैं, काम धरातल पर कहीं।
ठीक है, टीआरपी बढ़ाने का काम तो कर रहे हैं ना, दिखाने का काम तो कर रहे हैं ना। चुनाव वो झालर है जिसको जगमगाना जरूरी है। आप क्या कर रहे हैं?
हम जनता,
आप एक बात आइए, इमोशनल कार्ड के सहारे का ये चुनाव पार कर जाएंगे आप? लखीमपुर खीरी में कुछ भी हुआ आप पहुंचे, ठीक है, सबसे पहले दौड़ भाग के सपा को पीछे कर दिया, आप सबसे पहले पहुंच गए, हाथरस पहुंचे, आगरा पहुंचे, हर जगह पहुंच रहे हैं, कासगंज भी पहुंचने वाले होंगे। खैर, इमोशनल कार्ड के चक्कर में, इमोशनल कार्ड के खेलते हुए क्या आपको लगता है कि चुनाव की नैया आप पार कर पाएंगे?
हम जब जनता की आवाज उठाएंगे, जनता के बीच आज ना तो सपा जा रही, ना बसपा जा रही, ना भाजपा। ये चाहे सपा की जब गवर्नमेंट आती है गुंडागर्दी बढ़ती है, बसपा की जब गवर्नमेंट आती है भ्रष्टाचार बढ़ता है, और भाजपा की आती है तो अराजकता बढ़ती
ठीक है, आपने कहा कि बसपा की सरकार आती है, आपने कहा बसपा की सरकार आती है तो भ्रष्टाचार बढ़ता है, आप धीरे से मुस्कुरा दिए।
अब मैं बताना चाहूँगा, भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस पार्टी ये एक ही चट्टे पट्टे की पार्टी है दोनों। और मैं एक बात कहना चाहता हूँ, यहाँ सभी लोग बैठे हुए हैं, ये तो महंगाई महंगाई बात की बात है। देश पे हमारा सैनिक जो हमारे लिए दिन रात जग के और सुरक्षा हम लोगों की रक्षा करता है, और भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस पार्टी ने मरवाने का काम करती है। अभी जब लोग अभी लोकसभा के चुनाव हुए थे तो आपने सुना होगा पुलवामा में जो बयालीस सैनिक हमारे मारे गए थे, वो साढ़े तीन सौ किलो आरडीएक्स आई कहाँ से, और आई वो लोग मारे गए तो
ठीक है, आप बहुत दूर चले गए, ठीक है, ये उस पर नहीं जाएंगे, बहुत काफी दूर चले गए आप। नहीं नहीं, काफी दूर चले गए आप। मैं यहीं की बात करता हूँ, यहीं की बात कर रहा हूँ। उन्होंने कहा कि भ्रष्टाचार आता है जब बसपा की सरकार आती है, उस पर
देखिए आज आप देख रहे हो किसी ऑफिस में कहीं जाइए,
आप पर बड़े बड़े आरोप लगते हैं, आप पर आरोप लगते हैं कि आप पैसा लेकर टिकट देते हैं।
ये तो जो कहते हैं वो किसने पैसा दिया है, वो जो निकल जाते वो कहते पैसा लेते हैं।
पैसा किसने दिया है?
ऐसे भारतीय जनता सभी पार्टियों में सभी देखो हमारे मेरी एक बात सुनिए, ये निकलना आना ये तो लगा ही रहेगा।
निकलते निकलते तो सभी निकल गए, फिर भी ले लेते हैं, ध्यान से रख लेते हैं।
हमारे जब पहली बार सर
केवल मायावती जी वहां पर अडिग रहेंगी, बाकी सब आते जाते आते जाते।
आप एक बार मेरी बात सुनिए,
आपकी पार्टी है कि आया राम गया राम है, क्या है?
अरे हमारी पार्टी है तो चार बार सर बहन जी ने फुल फ्रेश और तीन बार छोड़ी सरकार कैसे बनी? अगर आया राम गया राम होती।
आप ही ने कहा, मैंने नहीं कहा, आपने कहा कि आना जाना लगा रहता है।
अरे मैंने अभी अब बात चल रही थी बीजेपी के मुद्दे की,
नहीं नहीं, आप ही की बात चल रही थी।
ये तो बात
चलिए ठीक है, अटक गए आप, चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हाँ
सबसे बड़ा मुद्दा आज के समय में किसान को जो है समाजवादी सरकार में छह सौ रुपए की जो डीएपी की दी खाद थी, आज आपने महंगाई करके उसे बारह सौ रुपये, वो भी जो है उसे भी ब्लैक ब्लैक करके सोलह सौ रुपये में आप सोलह सौ रुपये में आप दे रहे हैं।
आप जब इतना चिंतित होते हैं किसानों के लिए, तो किसान आंदोलन एक चल रहा है, वो दरअसल उत्तर प्रदेश की धरती पर चल रहा है, गाजीपुर बॉर्डर की बात कर लूं, दिल्ली से लगा हुआ।
जी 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 हाँ।
कभी भी माननीय अखिलेश यादव जी वहां नजर क्यों नहीं आए जब इतने चिंतित हैं आप?
नहीं हम नहीं इतने चिंतित हैं किसानों का, किसानों नहीं नहीं पीड़ा नहीं नहीं पीड़ा किसानों की आवाज हमेशा उठाते हैं हम।
बस पीड़ा हो रही है, पहुंच नहीं रहे हैं आप। कहां से? ट्विटर से, ट्विटर से
समाजवादी नहीं नहीं ट्विटर से क्यों, समाजवादी पार्टी हम लोग हर जनपद से, हर गृह जनपद से किसानों, सरकार जब तक नहीं आएगी तब तक,
कब तक उठाएंगे? जब तक सरकार में वापसी ना कर ले। सरकार जब तक नहीं आएगी तब तक उठाते रहेंगे, तब तक। और सरकार आ जाएगी फिर, फिर चादर।
अरे फिर उनके लिए काम करेंगे, फिर उनके लिए काम किया है, उन्हें सस्ती बिजली दी, उन्हें पानी दिया मैंने, और जो है उन्हें जो सस्ते बीज हाँ
और ये इन्होंने जब, ठीक है, आपने सस्ती बिजली दी, पानी दिया, इन्होंने आकर वो लाइन काट दी।
काट दी पूरी
अब मैं एक बात
क्यों काटी भैया महाराज लाइन?
पूरी काट।
हाँ महाराज लाइन क्यों काटी आपने, इतना बताइए।
एक एक, एक बात सुनिए सुनिए,
इन्होंने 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 जब बिजली दी, पानी दिया, और ये कह रहे हैं कि आप सरकार में आए, आपने लाइन काट दी, क्यों काटी?
मैं एक बात इन्हें, इन्हें बताना चाहता हूँ कि समाजवादी पार्टी सरकार में जो है ना कुछ चिन्हित जिलों में चौ-, चौबीस घंटे की लाइट मिलती थी, ठीक है। आज पूरे प्रदेश में लाइट मिल रही है और पूरी पूरी पा-, पारदर्शिता के साथ मिल रही है, ना भेदभाव। भाजपा का जो नारा है सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास, उसके तहत पार्टी काम कर रही है। उसमें ये नहीं देखते कि मैनपुरी जिला है या इटावा जिला है या फिरोजाबाद जिला है या लखीमपुर खीरी है या अन्य आजमगढ़।
लखीमपुर खीरी, क्या लखीमपुर खीरी का जिक्र कर दिया आपने?
नहीं, नहीं, लखीमपुर खीरी है।
आजकल तो सुनो बीजेपी नेताओं को सपने भी बड़े डरावने आते हैं लखीमपुर खीरी के नाम पर, आप तो खुलकर बोल रहे हैं।
मैं एक बात कह रहा हूँ, सब सुनिए, विकास जहाँ पूरे प्रदेश में हो रहा है, नहीं गाड़ी चढ़वाना एक एक्सीडेंट है।
लखीमपुर खीरी में क्या विकास किया आप? गाड़ी चढ़वा दी,
उसे बचा रहे।
एक्सीडेंट है,
मेरी बात सुनिए, देखो ऐसा ना ये कहना बड़ा आसान होता है, विकास नहीं, विकास पूरे प्रदेश में हो रहा है, विकास पूरे प्रदेश में हो रहा है और आप विकास की बात कर रहे हैं, बीच में आप लखीमपुर खीरी बात कर रहे हैं।
करना बड़ा मुश्किल होता है। मैं नहीं लाया, आप लाए, आपने, मैंने, मैं तो मैं तो उस मुद्दे पर जा ही नहीं रहता, आप आए।
आप सरकार की बात, मैंने, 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 मैंने जिले की, मैंने हर जिले की बात कही, उसमें लखीमपुर खीरी हो या आजमगढ़ हो या गाजियाबाद हो या मैनपुरी हो, भारतीय जनता पार्टी पूरे प्रदेश में बिना भेदभाव के विकास का कार्य कर रही है और निश्चित रूप से उसका परिणाम आने वाले 2022 में, 2014 से लेकर 2017, 2022 में पुनः योगी जी की सरकार होगी, ये मैं आपको वादा दिलाता हूँ।
हाँ,
ये जनता, मैं
इतना कॉन्फिडेंस से मत बोला करिए, वरना बाद में अगर आप सत्ता में आ भी गए तो ये कहेंगे देखिए इतने कॉन्फिडेंस से तब बोला था, ईवीएम में गड़बड़ी कर गए।
ये, ये, ये नहीं बोलेंगे, ये नहीं बोल पाएंगे,
हाँ,
समस्या ये है भाजपा की कि अगर इनका कोई हिंदू विरोध करे तो देशद्रोही, मुसलमान विरोध करे तो वो पाकिस्तान चला जाए, सिख विरोध करे तो खालिस्तानी, अगर दलित विरोधी करे तो वो नक्सलवादी।
आपका तो कोई विरोध ही नहीं कर पा रहा, आप
हम नहीं,
मोदी नहीं है।
सरकार में ही नहीं है।
ये डर का माहौल पैदा किए हुए हैं कहीं ना कहीं धर्म और उसकी राजनीति को।
तुम क्यों डर रहे हो, डर क्यों रहे हो?
आम जनता, अब जनता दिखाएगी नहीं, 2022 में योगी सरकार नहीं आ रही।
कांग्रेस गोविंद राजपूत।
नाम बताइएगा पहले।
ये आप बता रहे कांग्रेस सरकार आ रही है, क्या उन्हीं की सरकार आ रही है जो आलू से सोना निकालेंगे?
आलू से बता दें, आलू की मशीन से वो सोना निकालेंगे और बता दें हम 26 घंटे काम करेंगे, पूरे दिन में 24 घंटे काम होते हैं और ये 26 घंटे काम करेंगे, ये इनकी सरकार आएगी। वो कुछ खुद भी तो कुछ जानते नहीं, वो सरकार क्या चलाएंगे। सरकार आ रही है बीजेपी की और बीजेपी की सरकार आएगी फिर से, और आप पार करेंगे हम साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन सौ बीजेपी सरकार, बीजेपी वाले पार करेंगे साढ़े तीन सौ।
आप पार करेंगे, ठीक है। चलिए, तो ये कह रहे हैं कि ठीक है बीजेपी जो है साढ़े तीन सौ पार करेगी, ठीक है। आप पे वो आरोप लगा रहे थे। हाँ,
ये जो इनने वाक्य दिखाया है वो एक टीवी में काट के दिखाया है राहुल गांधी जी ने। अगर पूरा किसी ने देखा हो, मोदी की ही बात कौन है कि हम ऐसी मशीन लाएंगे, उसका उदाहरण दे रहे थे, उस चीज को काट के दिखाया है।
इन्होंने कहा था कि पंद्रह लाख रुपए देंगे, वो नहीं काटा था।
सोशल इनने पंद्रह लाख का कहा था, नहीं वो इसमें अमित शाह ने कहा था एक जुमला, अमित शाह ने
अच्छा, इनका काटा काटा, हमारा काटा ना काटा, ठीक है। हाँ चलिए, ठीक है, चलिए, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। आप नेताओं को सुनिए, नेता को सुनिए। हाँ ठीक है, हाँ
मैं एक बात पूछना कहना चाहूँगा, जो इन्होंने कहा पंद्रह लाख की बात, भारतीय जनता पार्टी ने, मोदी सरकार ने जो जनधन खाते खुलवाए थे ना, तब जो आज जुमले वाली बात कहते हैं ना, ये लोग हंसी मजाक करते थे कि पंद्रह लाख आएगा। आज जो है नहीं, नहीं, मैं, मैं मैं, मैं, मैं देखिए, देखिए मेरी बात सुनिए, योजना है सभी को जनता को पता है।
नहीं, आप योजना एक सांस में बताया करिए, हमने सिलेंडर बांटे, हमने ये किया, हमने वो किया, एक सांस में बता दीजिए।
मैं आपसे कहना चाहूँगा, जनधन खाते में आज चाहे किसान सम्मान निधि हो, चाहे कोई सब्सिडी हो,
ठीक है, अब एक बात बताइए, ठीक है, जनधन खाते का आपने, ठीक है, चलिए, ठीक है, आपने जनधन खाते की बात करी, जनधन खाता तो खुलवा दिया, जनता पैसा कहां से डाले? आप कह रहे हैं शिक्षा हमने बहुत बढ़िया कर दी, बेरोजगारी देखिए, आपने कहा कि हमने सिलेंडर बांट दिया, उसमें गैस कहां से पड़वाए? आपने कहा हमने सड़कें बनवा दी, उस पर गाड़ी कैसे चलाए?
सुनेंगे, मैंने, मैंने जनधन खाते की बात कही, जनधन खाता ही है जिससे आज किसान जो सम्मान निधि, पहले राजीव गांधी जी कहते थे कि केंद्र से अगर एक रुपया चलता है तो यहाँ तक आके आम जनता तक दस पैसे मिलते हैं।
पेट्रोल का रेट देख रहे हैं आप।
आज अगर छः हज़ार रुपये जनधन खाते में उसके आ रहे हैं सब किसान सम्मान निधि के, तो पूरा लाभार्थी के पास जा रहे हैं। चाहे उसकी योजना हो जो गैस बांटने वाली जो सब्सिडी की है, सारा जनधन खाता ना होता तो ये खाते, ये पैसा कहीं ना कहीं बिचौलिए खा जाते। आज अगर मोदी सरकार
आपने बिचौलियों को हटाने का काम किया, ये कह रहे हैं बस।
आप, आप जो है जनधन खाता इसलिए खुलवाया था कि जो गरीब का पैसा जो जोड़ लेते हैं वो पैसा लूटने के लिए आपने काले धन के नाम पे जो है आपने जो गैस दी है, महंगाई में आपने इतना झोंक दिया है, ए, किसान की जो खाद है वो महंगी की है, आपने कपड़े उतार के उसे पगड़ी पहनाने का काम ये किया कि, कि ए, एक, एक हजार रुपए आपने खाते में डाल दिए।
पगड़ी नहीं, टोपी वाले हैं भाई, टोपी वाले हैं ये
आपने किसान का जो है पूरा जो है हर तरह
ठीक है,
भैया, इन्होंने
से लूटने का काम।
तो इन्होंने इन्होंने एक बात और कही थी, इन्होंने कहा कि जब आपकी सरकार थी तब मुजफ्फरनगर दंगा हुआ, कानपुर में दंगा हुआ, आगरा में दंगा हुआ, आपकी सरकार में दंगे बहुत होते थे।
कहा इन्होंने
नहीं, दंगे करवाने वाले कौन थे? दंगे
तो आप आप मतलब इतने ज्यादा नाकाबिल थे कि ये दंगे करवा जाते थे, सरकार में आप थे, दंगे ये करवा लेते थे,
अरे तो उन, जो, जो नहीं, जो करवाए तो उनके खिलाफ कार्रवाई हुई।
तो आप कैसे सरकार चला रहे थे फिर?
अच्छा मैं
आप दंगे रोक नहीं पा रहे थे,
नहीं, दंगे रोके, दंगे रोके, लेकिन आप जो है दंगा वाली पार्टी है जो है,
यार दंगा वाली पार्टी ने
तो अब ये अब
हैं, हैं,
बना दिया
ये सत्ता में अब नहीं हो रहे दंगे।
हैं?
अब अरे आप तो किसानों के ऊपर सरेआम चढ़ा देते हैं।
नहीं नहीं, अब ये सत्ता में ये कह रहे हैं अब दंगे नहीं होते, आपकी जब सरकार थी तब दंगे होते थे।
आ, आप आप अरे उसमें दंगे होते तो दंगे रोकने का भी काम किया हम लोगों नहीं नहीं, अरे जो कराने वाले हैं वो तो कराएंगे ही।
अच्छा, होते थे, आप रोक देते थे। तो आप कैसे सरकार चला रहे थे कि ये दंगे करवा देते थे?
अरे दंगे वो तो उनका ये काम है, हिंदू मुस्लिम लड़ाना और लोगों जात पे लड़ाना।
अच्छा अच्छा, इन्होंने इन्होंने मुस्लिम की बात की।
आपका क्या काम है?
मेरा काम है सभी सर्व समाज को साथ लेके सभी धर्मों की।
मैं इन्होंने एक सेकंड, एक सेकंड,
ठीक है, देखिए आपकी वाली लाइन बोल गए, ये आपकी लाइन थी, सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय, आपकी लाइन कॉपी कर रहे हैं और आप यहाँ बैठे बैठे।
देखिए देखिए बहन जी की पूर्ण बहुमत से पाँच साल सरकार चली, एक भी कोई दंगाइया किसी माई के लाल में ताकत नहीं थी uttar pradesh में दंगा कर जाता, किसी की औकात नहीं थी।
हाँ, बीजेपी वाले नहीं करवा पाए। ठीक है,
मैं कह रहा हूँ,
जब बहन जी की सरकार होती है
ये ताकत दिखा रहे हैं कि देखिए हमारी सरकार में नहीं कर पाए, आपकी सरकार में कर गए। हाँ,
और समाजवादी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी, अभी भारतीय जनता पार्टी ने कहा था मैं
आप कांग्रेस का नाम नहीं ले रहे, बाजू में बैठे इसलिए।
नाम, तो भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी, अभी भारतीय जनता पार्टी ने कहा था मेडिकल कॉलेज में रहे, तो भारतीय जनता पार्टी का एक प्लान रहता है कि चुनाव जीत जाओ और जनता झूठ बोल, जब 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 समय वोट का आए।
नहीं नहीं,
अब बताइए दो महीने चुनाव के रह गए, हम ये कह रहे कि आवंटन जमीन होगी, आचार संहिता लगने वाली, और कितना झूठ बोलेगी भारतीय जनता पार्टी।
एक बात मैं कहना चाहूंगा,
एक एक
तो आपको भी तो कुछ बताना पड़ेगा ना, मैनिफेस्टो तो पेश करना ही पड़ता है, आप भी पेश करिए।
बहुजन समाज पार्टी जो कहती है वो करती ज्यादा, कहेगी कह, क्यों नहीं कहेगी?
कह ही कहा रही है, कब कहेगी?
चुनाव बाद
एक चुनाव नहीं, चुनाव से पहले कहेगी, लेकिन झूठ नहीं बोलती है कि तमाम आने के लिए झूठ बोलते जाओ, झूठ बोल, झूठ पे झूठ।
चुनाव निकल जाएंगे तब। अच्छा, मीठा मीठा चप चप, कड़वा कड़वा थूक दे। हाँ हाँ
मैं एक बात कह रहा हूँ,
जो जनधन की बात कर रहे थे बैंक में कि सीधा बैंक अकाउंट में जा रहा है, ये बैंक को ही प्राइवेट करने जा रहे हैं, एयरलाइंस को प्राइवेट कर रहे हैं।
हाँ, एक मिनट एक मिनट, हाँ, बड़ी समस्या है।
जो व्यवस्था फिर भ्रष्टाचार की ओर आ रहा है, पूरा इकोनॉमी सिस्टम कुछ चंद लोगों के पास जमा करना चाहते हैं और देश फिर गुलाम की ओर ले जाना चाहते हैं।
अडानी अंबानी का नाम नहीं लिया आप।
वही है।
नाम नहीं लेंगे, नाम मैं एक बात कह रहा हूँ, जब इन्होंने कहा हिंदू मुस्लिम की बात कही, नहीं नहीं, मैं मैंने पीएचडी नहीं, पीएचडी की बात आप भी सहमत होंगे कि ये टोपी लगा के धर्म के नाम पर, धर्म के नाम पर, एक जात विशेष के नाम पर, एक धर्म विशेष के नाम पर, अगर इनको टोपी का डर है, उन केवल मुस्लिम वोट बैंक का डर है कि हमारे अ,
ठीक है, चलिए। हाँ, उसमें तो आप पीएचडी हैं। हाँ, वो तो एम वाई समीकरण इनका बिगड़ गया, अब ये तो पूरा हिंदू केंद्र बिंदु बना हुआ है। हाँ,
मैं उसकी बात कर रहा हूँ कि हम सब लोग एक संवेदना रखते हैं, अगर किसी की मृत्यु हो जाती है, एक किलोमीटर दूर आदरणीय पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह जी की डेथ जिस समय मृत्यु हुई, तो हमारे अखिलेश जी जो बात हिंदुत्व करते हैं, हिंदुओं के अगर आप उसकी बात करेंगे ना, वहाँ तक जाने में इनको डर लगा, क्योंकि कहीं जो है ना मुस्लिम मतदाता भटक ना जाए। जो मुस्लिम एक एक जात विशेष से घबराते हैं, एक हिंदू एक धर्म विशेष से घबराते हैं, वो राजनीति uttar pradesh में बात कर।
चलिए ठीक है, आप कह रहे हैं कल्याण सिंह जी से मिलने भी नहीं गए क्योंकि आप घबरा रहे थे कि आपका कहीं वोट बैंक जो छिटक के इधर से उधर ना हो जाए।
<clears throat> नहीं, हमारे हमारे भी तो नेता थे, बेनी प्रसाद वर्मा जी थे, वो भी एक्सपायर हुए। आपके नेता हमारे यहाँ कौन आए?
चलिए ठीक है, ये तो टिप्पणी आरोप प्रत्यारोप की हो गई। हाँ ठीक है, क्या कहना चाहते हैं आप? नाम बताइएगा पहले। हाँ
मेरा नाम दुर्गेश चंद्रा है और मैं समाजवादी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी दोनों के प्रतिनिधियों से पूछना चाहता हूँ कि जब मुलायम सिंह
आप तो बड़ा बढ़िया बोलते हैं, खुद ही प्रतिनिधि लग रहे हैं मुझे। हाँ नेता, हाँ बताइए बताइए, चलिए बोलिए।
नहीं सर, ऐसा नहीं है। जब मुलायम सिंह यादव जी की सरकार थी तो गोंडा में एक जातिगत दंगा हुआ और जब अखिलेश यादव की वो सरकार थी तो मुजफ्फरनगर दंगा हुआ और भारतीय जनता पार्टी के राज्य में तो हर रोज दंगा हो रहा है। तो ये दोनों पार्टियां एक ही सिक्के के एक ही सिक्के के दो पहलू हैं।
कैसे कैसे समझाएगा?
समाजवादी पार्टी के अपराधों को अपराधों का रिकॉर्ड तोड़ने का काम भारतीय जनता पार्टी कर रही है। दूसरा मैं दूसरा मैं भारतीय जनता पार्टी जी के प्रतिनिधि से क्वेश्चन पूछना चाहता हूं कि जब 2014 में माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने एक पहल की और बहुत अच्छी पहल थी। उन्होंने कहा था कि सभी सांसद गांव को गोद लेंगे। मैं सबसे पहले तो प्रतिनिधि जी से यह पूछना चाहता हूं कि वो गांव जो गोद में थे वो चलने लगे हैं या अभी गोद में ही है? दूसरा दूसरा ये पूछना चाहता हूं मैं कि गोद तो हम अपंग को लेते हैं और जो जनता आपको प्रधानमंत्री बना रही है वो अपंग कैसे हो सकती है? तो देश के मतदाताओं का अपमान हुआ। आप अपमान कैसे बोल सकते हो उनको अपंग और ना समझ कह के? भाई छोटे बच्चों को गोद लिया जाता है जिसको कोई समझ नहीं होती। मोदी जी जैसे प्रधानमंत्री जी ने ऐसे शब्द का इस्तेमाल क्यों किया, मैं पूछना चाहता हूँ।
पहले तो आपने योजना का स्वागत कर दिया था।
नहीं, पहल अच्छी थी विकास के लिए।
चलिए ठीक है, तो ये कह रहे हैं, इनका कहने का मतलब बस इतना सा है कि गांव को गोद लिया था, उनका क्या हुआ?
मैं एक बात बताना चाह रहा हूँ, ये तो इनको जानकारी नहीं है। गोद जो है ना, ये बच्चे के उससे आपस नहीं नहीं, मैं मैं जानकारी अगर ये उससे जुड़ेंगे तो निश्चित इनको जानकारी होगी।
तो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी आपकी चलती तो है, उससे दीजिए जानकारी। हाँ अच्छा चलती है यूनिवर्सिटी। हाँ
मुझे यूनिवर्सिटी आप कह सकते हैं, हमारा तो एक सामान्य सामाजिक जो सोशल चलता है, इनको ये पूछ, इन्हें बताना चाहूँगा, गोद का मतलब ये हुआ कि अगर किसी गांव का विकास नहीं हुआ है तो अगर उसमें विकास की कमी है तो हमारा सांसद उसे गोद लेगा और वहाँ विकास कराएगा।
अच्छा ठीक है, इस विधानसभा में कोई ऐसा गांव है जिसको गोद लिया गया हो किसी के द्वारा? है यहाँ पर गांव?
कई, कई ऐसा ना, यहाँ सांसद समाजवादी पार्टी का है तो इन्होंने तो गोद लिया नहीं, कैसे कहा जाए। हमारे जहाँ पर अन्य जगह हमारे सांसद हैं, नहीं नहीं, राज्यसभा सांसद अभी हुए हैं, उससे पहले यहाँ आप केवल मुलायम सिंह जी से एक बार पूछ लो कि आप क्या जनता के बीच साढ़े चार साल अभी जो है ना सात साल सात
उन्होंने भी गोद लिया है, नेताजी ने भी गोद लिया है।
नेताजी ने भी गोद लिया है।
हाँ, नेताजी ने भी गोद लिया, लेकिन पैसा की चाबी जो है आपके पास है। जब आप देंगे नहीं, नेताजी कहाँ से करेंगे भाई?
सांसद निधि जो है ना, जो मिलती है ना,
सारे अरे
हाँ ठीक है,
सभी को बराबर सांसद निधि मिलती है, उसमें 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 भेदभाव तो नहीं।
अरे सांसद निधि कहाँ आपने ले ली भाई?
अभी एक कोविड।
पूरी कोविड के नाम पर सांसद निधि ले गए आप।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। चलिए देखिए, फिर मैं कहूंगा आपसे कि मुद्दे बहुत हैं इनके पास दरअसल।
देखिए, चाहे वो सपा हो, बसपा हो, भाजपा हो, चाहे कांग्रेस हो, सभी ने आम आदमी को गुमराह करने का काम करा है, उसे भटकाने का काम करा है।
आप रास्ता दिखाएंगे।
बिल्कुल दिखाएंगे और, और जो है आम आदमी के लिए काम करेंगे और कर भी रहे हैं। दिल्ली में आप जाके देखिए, शिक्षा है, स्वास्थ्य पे बात कर लीजिए। आज हमने वादा किया है यूपी में, हमारे माननीय राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल जी ने वादा किया है कि अगर हमारी सरकार बनती है तो हम 300 यूनिट बिजली जो है,
ये आपका बिजली मुफ्त देने वाला जो सिलसिला बड़ा बढ़िया लगता है। पंजाब में चुनाव हो तो वहां पर आप 200-300 यूनिट बिजली मुफ्त बांटते दिखते हैं। इसके अलावा जब गोवा में चुनाव हो तो बिजली मुफ्त बांटते दिखते हैं। किसी प्रदेश में चुनाव हो आप बिजली मुफ्त में बांटते रहते हैं। एक बात बताइएगा, अरविंद केजरीवाल पहले, इससे पहले इनकम टैक्स ऑफिसर ही थे या किसी बिजली विभाग में कोई अधिकारी हुआ करते थे?
इनकम टैक्स ऑफिसर ही थे बस।
बिजली बहुत बांटते हैं आप।
नहीं, ऐसा उन्हें जो है मतलब जो टैक्स का पैसा आता है उसे सही से सही मायने में जो जनता को वापस करने का तरीका आता है। और बाकी की जो भी पार्टियां हैं भ्रष्टाचार लिप्त रही, उन्होंने जनता को गुमराह करने का काम करा है, टैक्स का पैसा चोरी कराने का काम करा है, किसी ने जो है जनता के हित की बात नहीं की है। आज माननीय अरविंद केजरीवाल जो जनता के हित की बात कर रहे हैं, जनता के लिए काम कर रहे हैं, जनता के नेता हैं और जनता के लिए काम कर रहे हैं।
ठीक है, चलिए, जनता के लिए काम कर रहे हैं, जनता के नेता हैं इसलिए काम कर रहे हैं। ठीक है, बताइएगा। हाँ हाँ बताइए।
सचिन कुमार। देखो, जब सरकार बीजेपी अपनी सरकार बनाना चाहती है, इतना झूठ बोलती है, इतना झूठ बोलती है, ज़मीनी स्तर के सारे लोग इसे समझ चुके हैं। पंद्रह लाख रुपए आए नहीं, सिलेंडर चार सौ रुपये का था, सब्सिडी जिनने कर दी, लोग पहले बैंक भाजे, वहाँ उन्हें सब्सिडी नहीं मिली, फिर जहाँ पर्ची कटती है वापस आए, वहाँ नहीं मिली, लोगों ने लेना छोड़ दी, अब सरकार ने देना छोड़ दी। तो कुल मिला के ये सरकार अब नहीं आएगी। ऐसा कोई काम नहीं किया जो किसान सपा सरकार आएगी।
चलिए ठीक है, समाजवादी पार्टी की सरकार आएगी, आप ये कहना चाहते हैं। आप काफी देर से कुछ कहना चाह रहे थे, नाम बताइएगा फिर बताइएगा। हाँ
जी, मेरा नाम अनमोल है और मैं किसान यूनियन का पूर्व प्रवक्ता हूँ।
अच्छा, हाँ ठीक है,
<clears throat> पहला सवाल तो मेरा कांग्रेस पार्टी से है। आदरणीय सर ने यह कहा था कि जब अदर पार्टियां, कुछ पार्टियों का नाम भी लिया था, जब सत्ता में होती हैं तो गुंडागर्दी और भ्रष्टाचार बढ़ जाता है। और मैं ये कहता हूं, जब कांग्रेस पार्टी अन्य पार्टियों के साथ गठबंधन करके uttar pradesh में सत्ता हासिल करने का जब ख्वाब सोचती है तो कांग्रेस को क्या उम्मीद होती है? ये उम्मीद होती है कि हम भी भ्रष्टाचार का हिस्सा कर सकते हैं इन क्षेत्रीय पार्टियों के दम पर। पहला क्वेश्चन सर, सर को जवाब देना है।
हाँ हाँ बिल्कुल, आप बोलिए।
दूसरा क्वेश्चन ये है कि मैं यहाँ बैठे पोजीशन प्लस अपोजिशन दोनों, दोनों ही माननीयों से, हालांकि पोजीशन से आदरणीय बड़े भाई संजय चौहान जी हैं और अपोजिशन से जो भी हमारे माननीय बैठे हैं सबसे, जब चुनाव आता है युवाओं, युवाओं की भागीदारी, ये कहा जाता है युवाओं की भागीदारी बहुत बढ़ चढ़कर होती है चुनाव में, और युवाओं के मुद्दे, इनमें से एक मुद्दा मैं बोल रहा हूँ कि अभी तीन साल से, तीन साल से चुनाव होता रहा, भिन्न भिन्न, जैसे एमपी में चुनाव हुआ, दो तीन साल के अंतर्गत देखा जाए तो कोविड का सिस्टम चल रहा है, ठीक है, तो सारे काम होते रहे।
थोड़ा जल्दी खत्म करिए।
क्या पोजीशन का या कोई अपोजिशन का कोई भी एक ऐसा लीडर हुआ जिसने सेना भर्ती तीन साल से, दो तीन साल से नहीं हो रही है, ठीक है, क्या आप युवाओं का अगर आपको फिक्र है तो आप आप में से कितने ऐसे नेता हैं, सीनियर नेताओं की बात कर रहे, जितने भी हमारी चाहे पोजीशन में हो चाहे अपोजिशन के जो लीडर्स हैं, बड़े बड़े लीडर्स, किसी का एक भी ट्वीट आया हो? आप बात युवाओं की करते हैं, ठीक है, आप बात युवाओं की करते हैं, सेना भर्ती दो तीन साल से नहीं हो रही है, किसी भी पक्ष और विपक्ष की पार्टी के लीडर का नाम बता दीजिए जिसने एक ट्वीट भी किया हो।
चलिए ठीक है, ये सवाल था इनका। ये कह रहे हैं कि सेना की भर्ती नहीं हुई 2-3 सालों से, इसको लेकर कोई भी कुछ नहीं बोलना चाहता, लेकिन मैं आपसे करना चाहूंगा इसको लेकर सवाल।
नहीं, सेना की भर्ती चल रही है, ऐसा नहीं है कि सेना की भर्ती ना हो रही हो। सैनिक अगर भर्ती नहीं होंगे, रिटायर हो रहे हैं तो भर्ती भी होगी।
ये कह रहे थे कोरोना की वजह से शायद भर्तियां नहीं ली गई और इसके चक्कर में उम्र निकल रही है।
कोरोना कोरोना उसमें उसमें कहीं ना कहीं सरकार की कोई ना कोई नीति आएगी जिन्होंने अगर कोरोना, देखिए ऐसा ये ये तो नीति की बात है ना, हम आपको नहीं बता सकते।
कब आएगी?
लेकिन अगर कोरोना काल में जैसे सांसद निधि, जैसा कि भाई साहब बार बार कह रहे हैं सांसद निधि छीन ली छीन ली, आपने शायद कल परसों के अखबार में देखा होगा सांसद निधि पुनः दे दी गई है दो करोड़। हम एक बात कहेंगे कि आ, मैंने फिर कहा ना, भर्ती हो रही है निश्चित रूप से, और भर्ती केवल फौज में ही नहीं हो रही है, हर विभाग में।
चलिए ठीक है, इसको भर्ती को लेकर एक चीज है, भर्ती को लेकर युवाओं के समकक्ष अगर रिकमेंडेशन है मेरा आपको यह है कि परीक्षा से लेकर और भर्ती की जो प्रक्रिया है इसको एक समय में पाबंद करा जाना चाहिए। एक युवा है वो परीक्षा देकर बैठा है 2017 में और भर्ती उसकी अभी तक नहीं हुई, अभी तक घर पे है, परेशान है, तो इसको एक समय सीमा में बांधना चाहिए। 16 महीने 18 महीने का एक समय पाबंद कर देना चाहिए।
देखिए जो नीति है उसमें निश्चित रूप से ये अगर अगर शिक्षक भर्ती देख लीजिए अभी आप, अगर उनमें कहीं ना कहीं अगर लेट हुआ तो उसमें उनको जो है एज में थोड़ी सी छूट दी गई, रिलैक्सेशन दिया गया। अब जैसे कोविड में अभी जिस तरीके से हमारे डेढ़ साल ऐसे ही चले गए हैं, तो उसमें कोई ना कोई नीति बनेगी निश्चित रूप से।
चलिए ठीक है, नीति बनेगी, बनती रहेगी। ठीक है, चलिए क्या कुछ कहना चाहते हैं? हाँ ठीक है संजू जी बताइए।
संजू यादव नाम है हमारा। नेताजी ने अभी थोड़ी देर पहले ये कहा था सड़कों का जाल बिछाया गया है। जो समाजवादी पार्टी सरकार में सड़कें बनाई गई थी उन पर जो लाइटें लगाई गई थी वो आज पाँच साल हो गए खराब पड़ी हुई हैं। कुछ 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 समय बाद वो हो गई, एक दो लाइट बंद हो गई, वो चालू नहीं करा पाई। ये सड़कें कहाँ से बिछा देंगे?
चलिए ठीक है, ठीक है, सड़कें कहाँ से बिछा देंगे? दरअसल जो पहले लाइटें थी वो तक बंद हो गई, उनको तक दोबारा से मेंटेनेंस नहीं करवा पाए। हाँ जी
हमारा नाम संजय यादव है, मैनपुरी से जिला से हूँ। जो सपा गवर्नमेंट में जो लाइटें लगाई हुई थी देवी रोड पर, सारे हमारा मतलब मैनपुरी शहर में आधी से ज़्यादा तो बंद पड़ी हैं, और जो बंद पड़ी थी, जो बंद पड़ी थी, जो चल रही उनको उतार लिया गया, जो खराब थी वो लगा दी गई। जो कॉस्टली कीमत की जो लाइटें थी उनको तो उन्होंने उतार लिया है, और जो कुछ कम सस्ती वाली जो लाइट एलईडी है वो लगा दी, वो भी चलती हैं, वो बंद हो गई।
चलिए ठीक है, तो ये कह रहे हैं कि दरअसल आप जो जाल की बात कर रहे थे कि सड़क का जाल बिछाया, वो कह रहे हैं कि समाजवादी पार्टी की सरकार में सड़क का जाल बिछाया गया, लेकिन आरोप आप पर बहुत बड़ा लगा दिया, बोला कि जो लाइटें लगी थी वो तो उतार के घर पे रख लिया बीजेपी वालों ने।
मैं मैं फिर कह रहा हूँ वो ऐसा ऐसा ये कुछ भी कह सकते हैं।
हाँ
आप अभी जाएंगे पूरे हर रोड पर, अगर आपको खुद दिख जाएगा कि लाइटें जलती जगमगाती हुई नजर आएंगी तो आप देख लेना।
ऐसा ना, उसके बावजूद उसके बावजूद आज साढ़े चार साल में तमाम लाइटें लगाई गई, तमाम सौंदर्यीकरण किया गया। और सौंदर्यीकरण आप खुद देख सकते हैं, अब तो रात हो रही है ना, अभी आप यहाँ से निकलेंगे तो आप लाइटें देख सकते हैं। अच्छा, दूसरी बात,
सौंदर्यीकरण बहुत किया आपने, ठीक है ठीक है ठीक,
सौंदर्यीकरण अगर जो जो किया है वो समाजवादी पार्टी ने किया, चाहे लोहिया यहाँ पार्क बना हो, चाहे चाहे चौड़ीकरण सड़क का हो, चाहे सौंदर्यीकरण, पूरा समाजवादी पार्टी ने किया।
इन्होंने सौंदर्यीकरण तो किया, किसका किया?
आप जो है सुशासन की बात करते हैं, हमारे यहाँ नवोदय विद्यालय है, उसमें एक लड़की जो है उसे मार दिया गया। आज जो है कई एक अधिकारी उसमें सस्पेंड भी हुए जब कोर्ट ने संज्ञान लिया, और आज तक उस लड़की का पता नहीं कर पाए कातिल का, तो ये क्या सुशासन लाएंगे? ये ये जो है पूरे, और वहां पर कैबिनेट मंत्री हैं, जो आप कह रहे कैबिनेट मंत्री हैं uttar pradesh सरकार में, उनके विधानसभा का मैटर है। तो निवेदन आपसे करेंगे ये बात उठाएं और ये उजागर हो, जिससे हमारी महिलाओं बच्चियों का
ठीक है, सुन ली आपने, सुनी,
मैंने सुना मैंने सुना ऐसा निश्चित रूप से नवोदय में जो घटना घटी उस पर एसआईटी की जांच चल रही है।
अत्याचार जो हो रहा वो कहीं ना कहीं।
अभी कोर्ट के संज्ञान के बाद एसआईटी गठित हुई है, कई लोगों के।
चलिए ठीक है, जांच चल रही है, आप कह रहे हैं कि जांच चल रही है, ठीक है। बसपा से एक और सवाल है मेरा कि आप एक चीज बताइएगा, जब ये पार्टियां इन इन मुद्दों पर लड़ रही होती हैं तब आप चीजों को कैसे समझते हैं, कैसे मुद्दों को पकड़ते हैं? क्योंकि आप दरअसल अभी तक कोई ऐसा ट्रम्प कार्ड नहीं खेला। समाजवादी पार्टी खुलकर फाइट में है, आम आदमी पार्टी भी खुलकर फाइट में है, प्रियंका गांधी जी इधर उधर हर जगह मोर्चा संभाले हुए हैं, अखिलेश यादव ने भी मोर्चा संभाल लिया है, यात्राएं चालू कर दी गई हैं, बीजेपी सत्ता में है, आप कहीं नजर नहीं आ रहे। सिर्फ ट्विटर से एक ट्वीट दिखता है तीन दिन बाद, इसके अलावा कहीं कुछ दिख नहीं रहा जमीन पर। एक खबर भी आती है तो खबर ये आती है कि आप फलाने विधायक को बसपा ने पार्टी से निष्कासित कर दिया, और जब निष्कासित होने के बाद वो सपा की गोद में बैठ जाते हैं, फिर आप कहते हैं कि हम जिनको निष्कासन कर रहे हैं उनको सपा ले रही है, वो किसी काम की नहीं है। अब बताइए,
देखिए, जिनके घर मजबूत होते हैं वो अपनी लड़ाई स्वयं लड़ते हैं। अगर इनके सपा या बीजेपी इनके घर मजबूत होते तो जाने वालों को अपने घर पर नहीं बैठाते।
तो घर पर कब तक बैठे रहेंगे? घर मजबूत है तो घर ही पर बैठे रहेंगे, अरे बाहर कब निकलेंगे, जनता से कब मिलेंगे? हाँ,
बहन जी जो भी काम कर रही हैं वो जनता पूरी भली भांति जानती है। और बहन जी का जो शासन चला,
आप मेरा सवाल नहीं समझे। मेरा सवाल ये था कि चुनाव नजदीक है, ऐसे में जितनी पार्टियां हैं इन्होंने अपनी अलग अलग नामों के साथ यात्राएं शुरू कर दी हैं, जनता के बीच मिलना जुलना शुरू कर दिया है। एक जो दिखता है ना कि हाँ ठीक है, पार्टी, जैसे प्रियंका गांधी जी की बात करूं, हर जगह मोर्चा संभाले हुए हैं, आगे आगे नजर आ रही हैं, आप नजर नहीं आ रहे। आप जो मजबूत घर की बात कर रहे हैं उसके अंदर अगर बैठे रहेंगे तो नुकसान हो सकता है।
अरे बहन जी काम कर रही हैं पूरे,
कहाँ करें, घर के अंदर कर रही है?
बहन जी काम कर रही हैं पूरे uttar pradesh में काम कर रही हैं। और हमारा काम जो ट्वीट पे टीवी पे कम आता है, हमारा धरातल पे जो काम हो रहा है वो पूरी जनता जानती है, पूरा जनाधार।
आप तो सरकार में नहीं, आप कहाँ से काम कर रहे होंगे? मैं कह रहा हूँ मायावती जी क्या कर रही हैं?
हम जन, हम अपने जनता में लोग सभी हमारे पदाधिकारी सभी लोग जनता के बीच में जाते हैं, अपनी बात रखते हैं, हमारा काम धरातल पे हो रहा है।
ठीक है, मायावती जी बड़ा चेहरा है, वो क्यों नहीं आती जनता के बीच?
आती हैं जब जरूरत पड़ती है तब आती है मेरी नेता, जब जरूर जब जरूरत पड़ी तब बहन जी आएंगी,
कब जरूरत पड़ेगी? चुनाव नजदीक है, अब तो जरूरत है पार्टी को।
तो बहन जी आई आती हैं बीच बीच में।
कहाँ आती? कोई यात्रा नहीं नजर आ रही उनकी, कहीं पर नहीं जाती वो।
यात्रा जो यात्रा करे, झूठ बोलना झूठ बोलना बहुजन समाज पार्टी का काम नहीं है।
नहीं, लखीमपुर खीरी में इतनी बड़ी घटना हो गई, मायावती जी नजर नहीं आई वहां पर। बाकी अन्य जगहों की बात करूं जहां प्रियंका गांधी जी पूरा इनकैश कर रही हैं, लोगों को बांधने का काम कर रही है, कनेक्ट करने का काम कर रही हैं। बीजेपी को भी अब मौका मिल रहा है। बीजेपी अब आरोप जो है सीधे प्रियंका गांधी जी पर लगा देता है, लेकिन मायावती जी जो इस प्रदेश के मुख्यमंत्री रही हैं कई बार, उन पर कोई आरोप नहीं, कोई कुछ नहीं, बातचीत भी नहीं, चर्चा में भी नहीं, नुकसान है।
ये ऐसी ऐसी बात नहीं, लखीमपुर में बहन जी ने ट्वीट कर और मान
ट्वीट किया बहन जी ने, ठीक है, ट्वीट किया बहन जी ने, यही तो मैं जानना चाह रहा हूँ, ट्वीट किया,
और, और मान्य हमारे सतीश मिश्रा जी गए थे, बहन उन्होंने अपनी बात, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार चल रही है, भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने मंत्री के बेटे उन्होंने कुचला, बाकी जाने का रास्ता बंद कर दिया, कोई वहां नहीं पहुंच पाया। सर।
जाने का रास्ता बंद कर दिया, आप नहीं पहुंच पाए, प्रियंका गांधी जी पहुंच गई।
जेल में रही, जेल में भी रही।
चलिए ठीक है, जवाब नहीं, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
मैं ये चाहता हूँ प्रदेश में हम लोगों ने वचन दिए हैं दीदी ने कि अभी uttar pradesh में सरकारी 20 लाख पद खाली है जो हम देंगे सरकार बनने पर। किसानों का ऋण माफ करेंगे, बिजली का बिल हाफ करेंगे, 40%।
आप तीन दशकों से यही बातें, यही सब कुछ करते रहते हैं, जनता आपको स्वीकारती नहीं।
नहीं, उस समय परिस्थिति अलग थी, जो प्रश्न आया था गठबंधन,
ठीक है, पिछली बार राहुल गांधी के साथ आप आए थे मैदान में, राहुल गांधी वो काम नहीं कर पाए, आप राहुल गांधी को काबिल नहीं समझते,
तो कहीं ना कहीं उन हमने समाजवादी का भी नहीं, समाजवादी का गठबंधन भी नुकसान किया कहीं ना कहीं ना, लेकिन अब अकेले दम पर लड़ेंगे
वो कह रहे हैं कि सब कुछ तो रॉबर्ट वाड्रा को दे देते हैं आप,
नहीं। ये तो अगर है तो सजा देती ईडी उनकी, सीबीआई उनकी है, जांच हुआ है फिर भी कुछ नहीं केस लगा ना सजा हो पाई। ये केवल झूठे आरोप है। एक बंदा निकलता है कि भ्रष्टाचार हुआ, जनता में प्रचार किया, उसके नाम पर सरकार बना लेते हैं, फिर वो भ्रष्टाचार खत्म हो जाता है।
आप नहीं कर पाते ये सब कुछ।
नहीं, ये सोशल मीडिया में इतने एक्टिव है, झूठ जिनके गाल
ठीक है, ये राजस्थान में क्यों नहीं कर पाते ये सब कुछ?
राज, अब उस चीज को हम लोगों ने समझा है, जवाब दे रहे हैं, अब जवाब देंगे, अब जवाब दें, हम बोल नहीं पाए,
वहां आप मजबूती से कर लेते हैं शायद। अब करेंगे आप, आप झूठा प्रचार करेंगे, ठीक है, अब आप समझ गए, आप, आप झूठा प्रचार करेंगे। आपने कहा कि हमने मजबूती से अब उसको समझा है, अब हम ऐसा करेंगे, अब आप झूठा प्रचार करेंगे, लुभावने वादे करेंगे।
नहीं
हाँ,
हमने अपनी बात रख नहीं पाई, अपनी बात को जनता तक नहीं, इन्होंने झूठा प्रचार करके अपनी सत्ता ली, लेकिन अब झूठी, अब अपनी सच्चाई को रखेंगे।
इन्होंने अपनी बात रख ली, आप नहीं रख पाए,
हमने कहीं ना कहीं सच्चाई नहीं रख पाई जनता के बीच।
कैसे रखेंगे?
अब जनता के बीच जाकर और अपने सारे माध्यमों से नहीं नहीं बीच में जाकर जो प्रियंका दीदी कर रही हैं और इनके जो झूठ है उन्हें उजागर हम लोग कर रहे हैं।
फोटो खिंचवा कर। प्रियंका दीदी दो तीन महीने में कहां तक घूम पाएंगी?
हम लोगों का संगठन मजबूत हो चुका है, आप माने। और आगामी 2022 के चुनाव में कांग्रेस जो हल्के में लेते हैं मीडिया वाले, जो और लोग लेते हैं, वो उन्हें जवाब मिलेगा। 2022 में कांग्रेस अच्छी मजबूती से खड़ी,
समाजवादी पार्टी कह रही है कि आपसे तो उनका कोई कंपटीशन ही, आपको कॉम्पिटिटर तक नहीं मान रहे वो।
ये वक्त बताएगा ना।
ठीक है, वक्त बताएगा, ठीक है।
देखिए देखिए मैं बताऊँ, देखिए मैंने अभी कहा ना, अभी मैंने कहा था चोर चोर मौसेरे भाई हैं, 2019 में इन्होंने जो है ना गठबंधन किया, ठीक है, जैसे ये मुंगेरी लाल के सपने ये देख रहे हैं, हसीन सपने, वैसे मुंगेरी लाल के हसीन सपने ये हैं।
हाँ,
मैं फिर बता रहा हूँ कि जो विकास किया है या जो प्रदेश को आगे ले जाने का काम किया है, वो जनता 2022 में निश्चित रूप से जवाब देगी। और जवाब में दोबारा हम फिर कह रहे हैं, जो सवा तीन सौ हमने कहा था, अब की बार साढ़े तीन सौ सीटें लेकर पुनः योगी जी की सरकार।
ठीक है, साढ़े तीन सौ सीटें लेकर पुनः योगी जी जो सरकार में आने वाले हैं। अब ऐसा समझाइए मुझे, अखिलेश यादव जी कह रहे हैं कि हम साढ़े तीन सौ पार जाएंगे, आप कह रहे हैं हम साढ़े तीन सौ पार जाएंगे, सीटें कुल चार सौ तीन, आप दोनों की मिला के सात
अखिलेश जी, अखिलेश जी, अखिलेश जी कह रहे हैं,
आप, आप साढ़े तीन सौ कहाँ से लेंगे?
सौ पार चले जाएंगे।
जिससे आपका गठबंधन जो थे वो सारे लोग हमारे साथ, हमारे पास आ रहे हैं, आपको छोड़ छोड़ के भाग रहे हैं। आप कहाँ से लाएंगे?
अखिलेश जी चार सौ,
नौजवान आपसे भाग रहा है, किसान आपसे भाग रहा है, महिलाएं आपसे भाग रही, व्यापारी आपसे भाग रहा है, आपके साथ अब कौन रह गया है?
अखिलेश जी, अखिलेश जी ये कह रहे हैं, अखिलेश जी, अखिलेश जी ये कहते हैं, सुन लीजिए आप, अखिलेश जी कहते हैं हम
कहाँ से लाएंगे आप?
आपके साथ कौन रह गया है? आपके साथ तो कोई नजर भी नहीं आता। ठीक है, आप
भैया ये भाजपा है जो बलात्कारी और गंजेड़ी की पार्टी है। अभी आपने रिसेंटली अमित शाह जी का भाषण देखा होगा, 86 लाख को छी-, वो 46, 46 को 86 लाख का बता रहे थे अमित शाह जी। और आप, आपने देखा है कि यहाँ पर हमारी मैनपुरी जनपद में, अ, शिलान्यास का पट्टियां तोड़वा के अपनी पट्टियां लगाने का काम कर रही है।
ठीक है, शिलान्यास का पटिया तोड़वा के अपनी पटिया का। हाँ
ये बता रहे थे भाजपा बलात्कार, और ये माननीय मुलायम सिंह यादव जी कहते हैं बच्चों से गलती हो जाती है तो पार्टी बलात्कार वाली किन कोई, और कैबिनेट मिनिस्टर और कैबिनेट और कैबिनेट मिनिस्टर गायत्री प्रसाद प्रजापति इसी कांड में फंसे हुए हैं।
पहले पूरा एक मिनट सुनो,
ये बता दो ये पार्टी किसकी हुई है?
वो निर्दोष, सुनो एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, जवाब ले लो, जवाब ले लो।
और एक, एक सेकंड, एक सवाल
ये भाई साहब कह रहे थे गायत्री प्रजापति प- फंसे हुए हैं, कोर्ट ने उनको तो जवाब दे दिया, बहुत बरी हो गए। और अभी इनके कुलदीप सेंगर कहाँ हैं और अभी चिन्मयानंद कहाँ हैं, वो इनके कौन है?
दोषी हो गए। ठीक है, ठीक है, और क्या कुछ कहना चाहते हैं? हाँ ठीक है,
अंधेर नगरी चौपट राजा, दिन दहाड़े रेत और रात में गांजा, जिसको भी देखना है वो यूपी में आ जा।
हाँ
बहन बेटी सुरक्षित नहीं है बिल्कुल भी भाजपा सरकार।
चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, क्या कहना
मैं <clears throat> माननीय जी से ये पूछना चाहता हूँ कि सरकार जब भाजपा की बनी तो ये कहती थी कि नहीं भ्रष्टाचार खत्म होगा, भ्रष्टाचार खत्म तो कहीं नहीं है, छः गुना बढ़ और गया। जो काम पाँच सौ रुपये में होता था वो आज पाँच हज़ार में होता है।
आप ऐसा कौन सा काम करते थे जहां पांच सौ रुपए देकर आते थे?
आप किसी भी हॉस्पिटल में चले जाएं, आप किसी भी हॉस्पिटल में चले जाएं, आप पता कर लें कि हमारा वो बंद कोई काम।
एक रुपए का पर्चा था वो रुपए का हो गया, अब सौ रुपए का हो गया, सॉरी सौ सौ
ठीक है, हाँ अच्छा ठीक है, एक रुपए का पर्चा पांच रुपए का।
मैं जिले, एक मिनट, सपा सरकार में पैंतीस डॉक्टर थे, माननीय जी बताए आज तीन डॉक्टर ज्यादा हैं क्या?
रुपए का।
डेंगू चल रहा है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, आप
मेरा एक सवाल और है कि लिटरेरल सिस्टम जिसके तहत आईएएस का आईएएस की परीक्षा दिए बिना ही आदमी आदमी आईएएस बना दिया जाता है, केंद्र सरकार के पास ऐसी लिटरेरल सिस्टम का मतलब है कि आईएएस का जो बिना आईएएस का परीक्षा दिए बिना कोई भी व्यक्ति मनोनयन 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 सिस्टम होता है।
नहीं, मैं समझा नहीं ये चीज, आप समझाइएगा जरूर।
लिटरेरल सिस्टम एक तरीके का मनोनयन सिस्टम है। इसके तहत किसी को भी कभी भी रातों रात आईएएस आईपीएस बनाया जा सकता है। जबकि हमारे देश में लाखों कंप्यूटर हैं, जबकि हमारे देश में आईएएस आईपीएस पीसीएस की तैयारी करने वाले बहुत लोग हैं। सरकार को ऐसी कौन सी मजबूरी आ पड़ी जो इस सिस्टम को मंजूरी दे दी और 31 आईएएस रातों रात बना दिए गए।
चलिए ठीक है, इकतीस इकतीस बना दिए।
इकतीस।
अच्छा,
क्या हिंदुस्तान में कंप्यूटर कम हो गए? क्या लोग तैयार लोग तैयार लोग तैयारी करना बंद हो गए? हमारे बड़े भाई से मुझे ये जवाब चाहिए।
ठीक है, आपके पास है कुछ कहने के लिए?
जी।
बताइए।
मैं आम आदमी पार्टी से युवा यूथ का जिला अध्यक्ष हूँ।
ठीक है, क्या लग रहा है आम आदमी पार्टी का कुछ लग रहा है, कुछ है माहौल?
जी। बहुत माहौल है, काफ़ी दिनों से सक्रिय है आम आदमी पार्टी यूपी में।
ठीक है, गर्दिश में है आप भी?
जी।
ठीक है, चलिए, आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता थे, इनसे भी हमने टेक ले लिया। आखिरी आखिरी एक एक वर्जन रहेगा प्रोग्राम खत्म होने से पहले। इससे पहले जनता से कुछ भी कोई भी कहना चाहता हो एक आखिरी बार कह सकता है। ठीक है, बताइए।
अब की बार चार सौ पाँच समाजवादी सरकार।
ठीक है, ठीक है, ठीक है।
चार दो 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 एक कांग्रेस की खाली। ये अभी भाई हमारे युवा जिला अध्यक्ष इन्होंने कहा बाकी दो क्या किसकी कांग्रेस की रह जाएंगी क्या फिर?
इससे पहले आपने क्या कहा इनसे?
ये बोले। अभी हमारे युवा जिला अध्यक्ष ने ये कहा था कि जो चाबी है खजाने की वो माननीय मोदी जी जी के पास है, इनके पास होती है तो सैफई महोत्सव कराते हैं और केवल सैफई का विकास कराते हैं और कुछ नहीं कराते हैं। और मोदी सरकार में सबका साथ सबका विकास हो रहा है, आम जनमानस को सबके साथ विकास पहुंच रहा है। प्रधानमंत्री आवास योजना ले लें, जनधन योजना ले लें, स्वच्छ भारत अभियान में।
अंबानी का, अडानी और अंबानी का विकास हो रहा है, सारा
अंबानी, अडानी और अंबानी का, और किसी का नहीं हुआ।
सबका साथ, सबका साथ केवल वोट के लिए है।
पांच इस सरकार में सिर्फ पाँच किलो अनाज में बच्चे और आदमियों को जाल दिया पब्लिक को, और किसी ने नहीं।
पाँच किलो राशन, पाँच।
ठीक है, चलिए आखिरी आखिरी कमेंट लूंगा। ठीक है, आखिरी आखिरी कमेंट लूंगा, लेकिन उससे पहले आपके पास आऊंगा, ये पूछना चाहूंगा, जनता कह रही है कि आप सैफई में महोत्सव करवाते थे जब आप सरकार में थे, और बीजेपी जो है वो दीपोत्सव करवाती है।
आप बताइए, क्या ग्रामीण क्षेत्र में प्रतिभा अगर निकल के आती है, अरे प्रतिभा कंपटीशन जब होती है,
प्रतिभा प्रतिभा मुंबई से बुलाई जाती है। कौन सा कंपटीशन जिसमें आलिया भट्ट, सलमान खान ये लोग नजर आते हैं?
क्यों आ नहीं सकते हैं क्या? वो किसान लोग नहीं देख सकते क्या?
अभी अभी प्रतिभा प्रतिभा जागृत कर रही थी।
नहीं, क्या, क्या किसान लोग नहीं देख सकते उन्हें? क्या उन्हें बुला नहीं सकते हैं?
अरे रुक जा यार, रुक जा भाई, रुक जा।
आप बताइए, आप जो है अभी पुरस्कार आपने दिया है जो है,
नहीं ठीक है, ये कह रहे हैं कि सैफई में जब से महोत्सव होते थे, जब आपकी सरकार थी, आप पैसा वहां लुटाते थे। ठीक है, आम आदमी एक लास्ट लास्ट वर्जन करेंगे, फिर कार्यक्रम का समापन करना पड़ेगा, समय कम है। आपसे सवाल यह है कि ठीक है, दिल्ली वाला मॉडल आप uttar pradesh में पेश करने की कोशिश, तमाम कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन कैडर बहुत मजबूती चाहिए होती है, यहाँ पर जनता बहुत है, गांव देहात पहुंचने में आपको लगता नहीं कि पांच साल लग जाएंगे अभी?
देखिए, हमारा कैडर गांव बूथ लेवल तक हमारा तैयार हो चुका है। जे आम नहीं तैयार है, बिल्कुल बिल्कुल तैयार है और हम पूर्ण रूप से मजबूत हैं।
अब तैयार हुआ है,
ये 2022 में हम आपको दिखा देंगे कि हम कितने मजबूत हैं और वो आ, 2022 में रिजल्ट इसका आपको।
ठीक है, चलिए समय बताएगा। ठीक है, आप कह रहे थे, ठीक है, हाँ,
हम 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 उस दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी के सदस्य हैं। हम गर्व के साथ कह सकते हैं हम सैफई महोत्सव नहीं मनाते हैं, हम हर घर में दीपोत्सव मनाते हैं। और हिंदुत्व की बात करके जो हिंदुत्व का एजेंडा अभी इनसे कह दिया है सत्यमेव जयते बोलो।
हिंदुत्व का एजेंडा, हिंदू की बात करते हैं और बाकी लोग नहीं है, मुसलमान नहीं है, क्रिश्चियन नहीं है, ये सिख नहीं है।
हिंदू की बात नहीं, मेरा देश है, मेरा देश है, मेरा मेरी बात सुनिए, मेरा देश है, इसमें जो भी हमारे देश में रह रहा है,
हाँ ठीक है, ये बताइए, ये कहते हैं सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय, आप कह रहे हैं हम हिंदुत्व की बात करते
मैंने क्या कहा, मेरे देश का जो एक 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 जो नागरिक है ना, वो हमारा हिंदुस्तानी है, हिंदुस्तानी है, हिंदुस्तानी।
हैं। एक एक नागरिक कहा, आपने कहा हिंदू की बात करते हैं, हिंदुत्व की।
हिंदुस्त हिंदुत्व का मतलब ये नहीं कि, आ, कि यहाँ जो देश का रहने वाला हमें एक एक हिंदुस्तानी है हमारा।
ठीक है, चलिए, हाँ ठीक है, ठीक है,
दीपक तभी घर में जलेगा। अयोध्या में वो हमारे राम जी जो है, हम सब लोग उनके जो है आस्था रखते हैं। दीपक तभी जलेगा जब हर घर में जलेगा, जब जब उसके घर में उजाला तभी होगा जब किसान का आप आय दुगनी करेंगे, जो आपने कहा।
वंदे मातरम कहने से डरते हैं, वंदे मातरम कहने से डरेंगे किसान।
आपने आय दुगनी करी थी तब सैफई महोत्सव किया था।
जी जी, हम हर काम करते, आप नहीं, यही तो दिक्कत बीजेपी वालों को।
हाँ, हर काम करते हैं, इन्होंने बताया, इन्होंने कहा हर
किसान जो है, किसान।
ठीक है, आप ये बताइएगा, लास्ट लास्ट कमेंट चल रहा है, ये बताइएगा कि कांग्रेस की सरकार अगर सत्ता में आती है तो क्या कुछ वो काम है जो ये लोग नहीं करवा पाएंगे, आप करवाएंगे?
बेरोजगारी खत्म करेंगे, भ्रष्टाचार खत्म करेंगे, जो कि हमने वचन दिए अभी जनता, और ए, किसानों के ऋण माफ करेंगे। किसान
साथ में बोल दिया आपके वचन पत्थर की लकीर है, है?
जो कहते वो करते। पहले भी जब कहा था किसान ऋण माफ करे तो किए अठहत्तर, चाहे यूपी में सरकार रही हो या ना हो, क्योंकि 20 लाख रोजगार कोई ऐसे नहीं लगाई।
वाड्रा जी को लाएंगे।
uttar pradesh जांच की कि इतने पद खाली हैं। न्याय की योजना जो हुई उस पर भी हमने सर्च किया है कि हम ये दे सकते हैं छह हजार रुपए प्रति ये करना नहीं चाहते ना, और लागू वही करते, चाहे मनरेगा की योजना हो, हमने लागू की, चालू करे हुए, खत्म क्यों नहीं की?
सर्च किया तो उनको बता दीजिए, ये दे देंगे अभी। अच्छा, इनकी नीयत साफ नहीं।
नहीं, क्या खत्म कर दिया जाए? मैं इनसे पूछना चाह रहा हूँ, अगर सरकार
ठीक है, नहीं देखिए वो तो पार्टियां बदलती है, सरकार तो सरकार ही रहती है। आपकी योजना अगर बढ़िया योजना, आपको तो गर्व होना चाहिए कि आपकी योजना है वो लागू चालू करे हुए हैं। ठीक है, <laughs> आप ठीक है, आप ये बताइए कि लखनऊ में जो मूर्तियां लगी हुई हैं उसको लेकर कई दफा आप घिर जाते हैं, उस पर काउंटर कैसे करेंगे? हर चुनाव में वही सवाल बार बार आपके सामने निकलकर सामने आ जाता है।
देखिए, जो लखनऊ में जो मूर्तियां बनी हैं, ये महापुरुषों का सम्मान किया बहन जी ने।
बहन जी ने महापुरुषों का सम्मान किया अपनी खुद ही की मूर्ति लगाकर।
अब मेरी आप बात सुनिए, अब मैं बात
नहीं नहीं, एक चीज पहले आपको क्लियर करनी पड़ेगी। आपने कहा कि लखनऊ में जो मूर्तियां लगी हुई हैं वो मायावती जी ने महापुरुषों का सम्मान किया, खुद की मूर्ति लगा के खुद ही का सम्मान कर दिया,
ऐसा ऐसा क्यों नहीं होता? खुद क्यों क्यों नहीं हो सकता है?
हो सकता है।
और
ठीक है, चलिए, तो बसपा का कहना है कि बसपा का कहना है कि हर गली नुक्कड़ चौराहे पर, हाँ
एक, एक मिनट, अभी हमारे अभी भाई साहब, अभी हमारे राजपूत जी बोल रहे थे, तो मैं भारतीय जनता पार्टी की तरफ एक बात कहना चाहता हूँ कि
आप कुर्सी से मत खड़े हुए, इसी कुर्सी की तो लड़ाई है। हाँ।
एक तो मैं ये कहना चाहता हूँ, भारतीय जनता पार्टी हिंदुत्व की बात करती है। भारतीय जनता पार्टी की पंद्रह सोलह स्टेटों में सरकार है। कहाँ बहन जी, कहाँ भारतीय जनता पार्टी ने दलित बैकवर्ड अगर कहीं मुख्यमंत्री बनाया हो? एक ऐसा राष्ट्रपति जिसे मंदिर में नहीं जाना दिया जाता और राष्ट्रपति कुछ नहीं कह पाता।
चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, हाँ ठीक है, हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है,
एक मिनट देखिए, सपा सरकार बनने जा रही है, इनने तो टोंटी नहीं निकाल पाई थी, लेकिन हम चिलम जरूर निकाल के आपको दिखाएंगे।
चलिए ठीक है, हाँ हाँ।
एक सेकंड, इन्होंने कहा टोंटी, तो टोंटी की बात पे आपको भी पता है कि टोंटी कौन निकालता है।
टोटी तो टोटी शब्द तो सियासत की चोटी हो चुका है। कुर्सी से बिल्कुल मत हिलिएगा वरना ये उछल के बैठ जाएंगे दोबारा से। ठीक है, चलिए, तो मैनपुरी में हम लोग मौजूद थे, मैनपुरी में कार्यक्रम था जहां तमाम नेता हमारे साथ मौजूद थे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद आपने कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। इसके साथ ही साथ जनता भी हमारे साथ शामिल थी, इनका भी बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। बाकी ये जो यात्रा है हमारी, ये लगातार यूं ही यथावत जारी रहेगी और इसी तरीके से हम जगह जगह जाकर कार्यक्रम करते रहेंगे। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद।
मुलायम सिंह यादव जी का गढ़ है, इसलिए विकास होता है। यहाँ जो पुरानी आदत है वो भी बरकरार है, बीजेपी से लड़ने का मूड नहीं। प्रियंका गांधी जी के बारे में एक बात हमेशा कहता हूं कि वो कांग्रेस की सबसे ज्यादा भीड़ जुटाऊ नेता है।
वो भीड़ जुटाऊ नेता नहीं है, जनता की नेता है। हमें योगी नहीं चाहिए, योग मुख्यमंत्री चाहिए।
कहा था यमुना को साफ करेंगे, दिल्ली की बात कर रहा हूं। और जब साफ सफाई की बात होती है तो एमसीडी के हाथों में, आपके हाथों में क्या है? तो तब होगी जब नौकरी होगी। बेरोजगारी चरम पर है, आप कहाँ लिस्टों की बात कर रहे हैं? आपके लिए कहा जाता है कि प्रदेश स्तर पर जब आपकी सरकार आती है तो गुंडागर्दी चरम पर हो जाती है, इसको कैसे काउंटर करेंगे? राम मंदिर, बड़ी बड़ी बातें, गुंडागर्दी हटा देंगे, ये सब हटा देंगे, आप बिल्कुल यंग कैसे खेलेंगे? हिंदू जो है वो दरअसल केंद्र बिंदु है, सबको हिंदू वोट चाहिए। हाँ, लखीमपुर खीरी में कुछ भी हुआ आप पहुंचे, ठीक है, सबसे पहले दौड़ भाग के सपा को पीछे कर दिया, आप सबसे पहले पहुंच गए, हाथरस पहुंचे, आगरा पहुंचे, हर जगह पहुंच रहे, कासगंज भी पहुंचने वाले होंगे। कल तो सुनो, बीजेपी नेताओं को सपने भी बड़े डरावने आते हैं लखीमपुर खीरी के नाम पर, कह रहे हैं कि सब कुछ तो रॉबर्ट वाड्रा को दे देते हैं आप।
नहीं, ये तो अगर है तो सजा देती ईडी उनकी, सीबीआई उनकी है, जांच हुआ है फिर भी कुछ नहीं।